हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं उसका अगला भाग। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, आज़ाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था जयप्रकाश नारायण के द्वारा। और जयप्रकाश नारायण को 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा था उस समय गिरफ्तार करके रखा गया था हजारीबाग जेल, हजारीबाग जेल जो है झारखंड में, उसमें, और वहाँ से अपने साथियों के साथ ये भागने में सफल रहे थे। राजकुमार शुक्ल के द्वारा चंपारण में महात्मा गांधी का आमंत्रित किया गया था। और पीर अली जो थे, पटना, पटना में जो बहावी आंदोलन हुआ था उसका नेता कहेगा तो पीर अली थे। और एक जयप्रकाश नारायण से संबंधित क्वेश्चन आता है कि अंत्योदय के विचार किसने दिया था, तो ये दिए थे जयप्रकाश नारायण। और जयप्रकाश नारायण को जननायक के रूप में भी जाना जाता है। ऋग्वेद में बिहार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ऋग्वेद में बिहार के लिए कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है। और यहाँ बिहार का नाम कहेगा कि बिहार क्यों पड़ा था, तो यहाँ बौद्ध बिहार जो बौद्धों के बसने के कारण इसे बिहार नाम दिया गया। ऋग्वेद में पहली बार गोत्र शब्द का प्रयोग किया गया है। ऋग्वेद में मंडल की संख्या कहेगा तो 10 हो जाएगा और सूक्तों की संख्या कहेगा तो दस सौ अट्ठाईस हो जाएगा। कुसुमपुर कहेगा किसका प्राचीन नाम है, तो पटना का नाम हो जाएगा कुसुमपुर। और वही गायत्री मंत्र का उल्लेख कहेगा ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है, तो गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है ऋग्वेद के तीसरा मंडल में। और गायत्री मंत्र का रचना किसने किए थे, तो विश्वामित्र किए थे। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा 3 नंबर, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में द मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो ये शुरू किया गया था मजहरुल हक के द्वारा, मजहरुल हक के द्वारा। और असहयोग आंदोलन कहेगा कब हुआ था, तो 1 अगस्त 1920 में हुआ था। बिहार केसरी के नाम से राजेंद्र प्रसाद को जानते हैं और ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति हैं। अनुग्रह नारायण को बिहार बिहार विभूति के उपनाम से जाना जाता है। कहेगा बिहार विभूति के उपनाम से किसे जाने जाते हैं, तो अनुग्रह नारायण सिंह को। कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में राज्य शब्दोपजीवी संघ का शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में राज्य शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है, तो ये हो जाएगा लिच्छवी के लिए। और वही कहेगा कि बज्जी की राजधानी कहाँ है, ये सोलह महाजनपद है उसमें से एक हो जाएगा बज्जी और इसका राजधानी हो जाएगा वैशाली। अंग के राजधानी कहेगा तो चंपा थी। और कौटिल्य के जो अर्थशास्त्र था इसका इसका विभाजन किया गया था 15 अधिकरण में। और जो सोलह महाजनपद का उल्लेख कहेगा किसमें मिलता है, तो बौद्ध धर्म के हो जाएगा अंगुत्तर निकाय में, और जैन धर्म में कहेगा तो भगवती सूत्र में मिलता है। मगध साम्राज्य की राजधानी कहेगा राजगिरी या गिरिब्रिज हो जाएगा। मगध साम्राज्य की राजधानी हो जाएगा राजगिरी या गिरिब्रिज। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर हो जाएगा, बिहार विद्यापीठ की स्थापना कब की गई थी? तो ये किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस में। और भारत छोड़ो आंदोलन कहेगा कब हुआ था? आठ और नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में। ली कमीशन के गठन कहेगा तो उन्नीस सौ तेईस चौबीस में हुआ था। और प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत उन्नीस सौ चौदह में हुआ था और ये चला था उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक। और प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति किसके किस संधि के द्वारा किया गया था? तो प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति किया गया था वर्साई के संधि द्वारा। और प्रथम विश्व युद्ध में भारत का कब भाग लिया था? तो उन्नीस सौ सत्रह में लिया था। आगे देखेंगे, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में विधान परिषद के सृजन और विघटन के उपबंध अंतर्विष्ट है? तो ये अनुच्छेद हो जाएगा एक सौ उनहत्तर। एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर कहेगा तो विधान परिषद से संबंधित है। विधानसभा से संबंधित अनुच्छेद हो जाएगा एक सौ सत्तर। राष्ट्रपति शासन लागू करते हैं किसी राज्य में कहेगा राष्ट्रपति शासन लागू करेंगे तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत, और किसके कहने पर? तो उस राज्य के राज्यपाल के अनुशंसा पर। आगे देख लेंगे, सात नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, महाधिवक्ता निम्नलिखित में से किसके प्रसाद प्रयुक्त पद धारण करता है? तो ये राज्यपाल के। और महाधिवक्ता का उल्लेख कहेगा तो किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में। और महान्यायवादी के नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति और अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। भारत के प्रथम विधि अधिकारी कहेगा तो महान्यायवादी हो जाएंगे। और मुख्यमंत्री का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में। और प्रधानमंत्री की नियुक्ति राज्य राष्ट्रपति करते हैं अनुच्छेद पचहत्तर के तहत। आठ नंबर हो जाएगा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द किस वर्ष जोड़ा गया था? तो ये जोड़ा गया था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। और मौलिक कर्तव्य को भी जोड़ा गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत। और कहेगा समिति कौन सी थी? तो स्वर्ण सिंह समिति के तहत। सिडबी के गठन किया गया था उन्नीस सौ नब्बे में और मुख्यालय कहेगा तो लखनऊ हो जाएगा। प्रस्तावना लिया गया है अमेरिका के संविधान से और प्रस्तावना के भाषा कह देगा तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। और भारत में पिन कोड की शुरुआत कहेगा तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और जीआईसी की भी शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। सेबी की स्थापना किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में और सेबी को वैधानिक दर्जा दिया गया था उन्नीस सौ बानवे में। सेबी कहेगा मुख्यालय कहाँ है? तो सेबी के मुख्यालय हो जाएगा मुंबई। आगे देख लेंगे, नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कब हुई? भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। और ये कहाँ लागू हुआ था? पहली बार राजस्थान के नागौर में। दूसरा बार लागू किया गया था कहेगा तो ये लागू किया गया था आंध्र प्रदेश के नेल्लोर में। दूसरा बार आंध्र प्रदेश के नेल्लोर में लागू किया गया था। ली कमीशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? ली कमीशन का संबंध हो जाएगा भारतीय सिविल सेवा से। और ली कमीशन के गठन किया गया था उन्नीस सौ तेईस चौबीस में।
शिक्षा व्यवस्था से संबंधित आयोग कहेगा तो सैंडलर आयोग हो जाएगा, जिसका गठन किया गया था 1917 में। भारत तिब्बत सीमा बल, भारत तिब्बत सीमा आयोग कहेगा आईटीबीपी के गठन किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो ये पाकिस्तान में स्थित है। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा ग्यारह नंबर, भारत सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये हो जाएगा भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत, और इसके तहत मुगल पद की समाप्ति भी की गई थी। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत पहली बार बंगाल में सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया था सत्रह सौ चौहत्तर में। अठारह सौ तिरपन के चार्टर अधिनियम के तहत सिविल जो सेवा थी इसकी भर्ती की शुरुआत की गई थी। अठारह सौ इकसठ का भारतीय परिषद अधिनियम के तहत अध्यादेश जारी करने का आदेश दिया गया था। और जो सत्रह सौ चौहत्तर में बंगाल में सर्वोच्च न्यायालय गठन किया गया था उसका मुख्य कहेगा कि मुख्य न्यायाधीश कौन थे? सर एलिजाह इम्पे थे। बारह नंबर हो जाएगा, भवानी मंदिर, भवानी मंदिर की रचना किसके द्वारा की गई थी? भवानी मंदिर की रचना की गई थी अरविंद घोष के द्वारा। और लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कहेगा तो अरविंद घोष हो जाएंगे, और इसका उल्टा कहेगा डिवाइन लाइफ पुस्तक के लेखक तो शिवानंद हो गए। गोपाल हरि देशमुख के उपनाम कहेगा तो लोकहितवाद के नाम से जाने जाते हैं, यानी कि गोपाल हरि देशमुख का उपनाम क्या था? लोकहितवाद। विनायक दामोदर सावरकर द्वारा अभिनव भारत की रचना की गई थी या गठन की गई थी उन्नीस सौ चार में। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडिया हाउस के गठन किए थे उन्नीस सौ पाँच में। आगे देखेंगे तेरह नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसने भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव डाली? तो इसमें जो दिया गया है देख लेते हैं। अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट था और general committee of public instruction अठारह सौ तेईस था और प्राच्यविद एवं आंग्लविद विवाद भी था। इसमें यह सभी हो जाएगा। और, और इसमें जो सहायता किए थे वो लॉर्ड मैकाले किए थे। और पहली बार जो था शिक्षा का अधिनियम कब लाया गया था? अठारह सौ पैंतीस में लाया गया था लॉर्ड मैकाले द्वारा, यानी कि शिक्षा अंग्रेजी शिक्षा लागू किया गया था अठारह सौ पैंतीस में। अठारह सौ तेरह के तहत, अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट है, इसके तहत कंपनी के एकाधिकार जो था इसे समाप्त कर दिया गया था और चीन के साथ चाय और चीनी का जो व्यापार है उसे बीस वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था। किस एक्ट के तहत? अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के तहत। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किस व्यक्ति द्वारा की गई थी? तो फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किए थे महात्मा गांधी, और कब किए थे? तो उन्नीस सौ चार में किए थे, और उस समय महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में थे। दक्षिण अफ्रीका महात्मा गांधी गए थे अठारह सौ तिरानवे में, और वहाँ से लौटे ले वहाँ से लौटे थे ये नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में।
इसी के उपलक्ष्य में 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। और कहेगा कि महात्मा गांधी को अंग्रेजों ने कैसर हिंद की उपाधि कब दिए थे? तो 1915 में दिए थे। और जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उस समय महात्मा गांधी कैसर हिंद के जो उपाधि थे वो लौटा दिए थे। मौलाना अबुल कलाम ने अल हिलाल पत्रिका के संपादक किए थे, यानी कि अल हिलाल पत्रिका के संपादक कहेगा तो मौलाना अबुल कलाम हो जाएंगे। आनंद भवन का संबंध कहेगा तो जवाहरलाल नेहरू से है। और लाला हरदयाल ने अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी के गठन किए थे, डेट कहेगा तो 1913 में। हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई? हिंदू महासभा की स्थापना हुआ था 1915 में मदन मोहन मालवीय के द्वारा। व्यक्तिगत आंदोलन की शुरुआत हुआ था 1940 में और इसमें महात्मा गांधी ने प्रथम व्यक्ति चुने थे विनोबा भावे को और दूसरा व्यक्ति कहेगा तो जवाहरलाल नेहरू को चुने थे। और वही कहेगा व्यक्तिगत आंदोलन कहाँ हुआ था तो महाराष्ट्र के पवनार में हुआ था। 1917 में हुआ था चंपारण आंदोलन जो कि बिहार में हुआ था। असहयोग असहयोग आंदोलन कहेगा तो 1920 में हुआ था। आगे देख लेंगे 16 नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किनका संबंध हमारे राष्ट्र ध्वज के डिजाइन से है? तो हमारे राष्ट्र ध्वज का डिजाइन कहेगा किसने बनाया था पहली बार? तो पिंगली वेंकैया बनाए थे। और वही पहली बार कहेगा कि मैडम भिकाजी कामा ने 1907 में झंडा का यानी कि राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराई थी? तो ये जर्मनी के स्टुटगार्ट में फहराई थी। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया? संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? यहाँ वैदिक होगा। निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? तो ये हो जाएगा वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। वैदिक काल के कार्य कार्यकाल कितना से कितना था? वैदिक कार्य वैदिक काल का कार्यकाल संपूर्ण कहेगा तो पंद्रह सौ बीसी से छः सौ बीसी था, यानी पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक था। ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल के कहेगा कार्यकाल कितना था तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व तक था। वही उत्तर वैदिक के कार्यकाल कहेगा तो एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक था। आर्य समाज जो था वो ये वैदिक काल के ही था और आर्य समाज कहेगा कैसा था तो पितृ प्रधान था, यानी कि इसमें सर्वाधिक मान्यता पिता की थी। आगे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सी लिपियां अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई थी? तो यह हो जाएगा ब्राह्मणी लिपि, खरोष्ठी लिपि एवं आरमाइक लिपि। कहेगा कि वही भारत में शिलालेख का प्रचलन किसने करवाया था? भारत में शिलालेख के प्रचलन करवाए थे अशोक ने। भारत में शिलालेख के प्रचलन कौन करवाए? तो अशोक। अशोक कहेगा पहले कहाँ थे? तो ये पहले अवंती के राज्यपाल थे।
खरोष्टी लिपि में लिखा गया कहेगा कि खरोष्टी लिपि में लिखा गया अशोक के अभिलेख कौन सी थी? तो जो शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा अभिलेख था उसकी लेख थी खरोष्टी लिपि में। शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा अभिलेख की लिपि कहेगा तो खरोष्टी हो जाएगा। और भारत में जो अभिलेख है वो सभी ब्राह्मणी लिपि में लिखा गया है। ग्रीक एवं अरमाइक लिपि में लिखी गई अभिलेख कहेगा तो यह अफगानिस्तान से मिलता है। ग्रीक एवं अरमाइक लिपि में लिखा गया अभिलेख मिलता है अफगानिस्तान से। अशोक के उत्तराधिकारी कहेगा तो कुणाल हो जाएगा। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा। सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। सूची वन में लेखक हैं, सूची टू में उनकी रचना। मेगास्थनीज के कहेगा पुस्तक के नाम क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज के पुस्तक के नाम हो जाएगा इंडिका। मेगास्थनीज आए भारत आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। और टॉलमी की पुस्तक कहेगा तो हो जाएगा जियोग्राफी। प्लिनी द्वारा लिखी गई पुस्तक के नाम हो जाएगा नेचुरल हिस्टोरिका। और हेनसोंग की पुस्तक के नाम हो जाएगा सी यू की। हेनसोंग आए थे हर्षवर्धन के शासनकाल में और हेनसोंग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। आगे देखेंगे, आगे कुछ और है देख लेते हैं। इब्न बतूता आए थे मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में और ये मोरक्को के निवासी थे और इनकी पुस्तक के नाम कहेगा तो रेहला हो जाएगा। अलबरूनी कहेगा, अलबरूनी कहेगा किसके शासनकाल में आए थे तो गजनबी के शासनकाल में। गजनबी के शासनकाल में उतबी, फारूखी और फिरदौसी अलबरूनी ये गजनबी के शासनकाल में आए थे। और अलबरूनी की पुस्तक के नाम हो जाएगा किताबुल हिंद। आगे देखेंगे बीस नंबर क्वेश्चन है, किस काल में सर्वप्रथम कृषि उत्पादन शुरू हुआ? कृषि उत्पादन शुरू हुआ था नवपाषाण काल में। और पहिया का आविष्कार भी कहेगा तो नवपाषाण काल में हुआ था। वहीं मध्य पाषाण काल में छोटा उपकरण की, छोटा उपकरण की खोज किया गया था मध्य पाषाण काल में, जिसमें भाला और तीर था। पूरा पाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ। जो वही सिंधु सभ्यता जो थी, सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता ये मातृ प्रधान थी, इसमें माता की प्रधानता दी जाती है। और आर्य समाज कहेगा तो पितृ प्रधानता, यानी कि पिता की सर्वाधिक वैल्यू दी जाती थी। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, शेरशाह और अकबर के बीच भू राजस्व प्रशासन के संबंध में कौन सा व्यक्ति संबंधित था? तो ये हो जाएंगे टोडरमल। और टोडरमल जो थे अकबर के राजस्व मंत्री थे। अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना किए थे। और भगवान दास कहेगा किसका उपनाम था? तो बीरबल के उपनाम भगवान दास हो जाएगा। दिल्ली के पुरानी किला या किला, किला एक कुहाना मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो शेरशाह सूरी करवाए थे।
सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने एवं अपनी छवि अंकित कराने की प्रथा किसने शुरू की? तो ये हो जाएंगे जहांगीर। न्याय के जंजीर कहेगा किसने स्थापित किया था? तो ये हो जाएंगे जहांगीर। किला एक कुहाना मस्जिद का निर्माण करवाए थे शेरशाह सूरी, या ग्रैंड ट्रैक जो रोड है इसका भी निर्माण करवाए थे शेरशाह सूरी। मुगलों का स्वर्ण काल किसके काल को कहते हैं? तो अकबर के काल को मुगलों का स्वर्ण काल कहते हैं। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, चोल साम्राज्य की स्थापना किसके किसने की थी? चोल साम्राज्य की स्थापना किए थे विजयालय, और चोल के राजधानी कहेगा तो तंजावुर या तंजौर थी। और वही सर्वाधिक कहेगा चोल वंश का विस्तार किसके शासनकाल में हुआ था? तो राजेंद्र प्रथम के। और इन्होंने गंगेकोंड चोल की उपाधि धारण किए थे, किसने? तो राजेंद्र प्रथम ने। राजेंद्र द्वितीय ने प्रकेसरी की उपाधि धारण किए थे। चोल शासन किस वंश ने स्थानीय स्थानीय शासन की नींव रखी थी? तो ये हो जाएगा चोल, या नौ सेना रखने वाला वंश कहेगा तो चोल वंश हो जाएगा। चोल वंश के अंतिम शासक हो जाएंगे राजेंद्र थ्री। आगे देखेंगे इनमें से किस राज्य में अरावली की पहाड़ियाँ हैं? तो अरावली की पहाड़ी स्थित है राजस्थान में। अरावली एक प्रकार की अवशिष्ट पर्वत की उदाहरण है और पुरानी पर्वत भी अरावली हो जाएगा। अरावली की सर्वोच्च चोटी हो जाएगा गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई कहेगा तो 1722 मीटर है। धारवाड़ की पठार स्थित है कर्नाटक में, और कार्डेमम की कार्डेमम की पहाड़ियाँ स्थित है केरल में, जिसे इलायची पहाड़ी भी कहा जाता है। नीलगिरी की पहाड़ी हो जाएगा तमिलनाडु, जहाँ पूर्वी बिंदु और पश्चिमी घाट मिलते हैं, यानी कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन कहाँ होता है? नीलगिरी की पहाड़ी पर। और ये कहाँ स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कहेगा तो डोडा बेटा हो जाएगा, जिसकी ऊंचाई हो जाएगा छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति का निर्माण नदी के अपरदन क्रिया द्वारा होता है? तो ये गर्ज का जो निर्माण होता है नदी के अपरदन क्रिया के द्वारा होता है। डेल्टा का निर्माण कहेगा कैसे होता है? तो जो नदी के बहाव मंद हो जाता है तो उसमें जो धारा है एक इधर उधर बहने लगता है, उसी के कारण डेल्टा का निर्माण होता है। भारत में सर्वाधिक कहेगा तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है और ये सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी भी है। बाढ़ का मैदान नदी के कटा छटा हुआ भाग को बाढ़ का मैदान कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो इसमें जो सियरा नेवादा है ये वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है, ये ब्लॉक पर्वत है। और ये कहाँ स्थित है? तो अमेरिका में। एंडीज पर्वत स्थित है दक्षिणी अमेरिका में। रॉकी पर्वत कहेगा तो ये कनाडा के सीमा पर स्थित है। हिमालय ये नवीन पर्वत है और इसका उत्पत्ति कहेगा तो टेथिस सागर से हुआ है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर, दलहन तथा तिलहन में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये हो जाएगा राज्य मध्य प्रदेश। और सोयाबीन के सर्वाधिक उत्पादन कहेगा तो मध्य प्रदेश ही होगा। जीरा और धनिया का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला भारतीय राज्य हो जाएगा राजस्थान। गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में। प्याज के सर्वाधिक उत्पादक कहेगा तो महाराष्ट्र में होता है। अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, निम्न में से किस देश में ग्रेट स्लेव झील स्थित है? तो ये स्थित है कनाडा में। और भारत में कहेगा भारत की झील कौन सी है? तो बुलर झील हो जाएगा, डल झील हो जाएगा और ये सब जम्मू कश्मीर में स्थित है। जापान का सबसे बड़ा झील या प्रसिद्ध झील कहेगा तो बीवा झील हो जाएगा, बीवा इस जापान का सबसे बड़ा झील हो जाएगा बीवा झील जो कि जापान में है। और विक्टोरिया झील स्थित है अफ्रीका में। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा उनतीस नंबर है, निम्न में से किस गोलार्ध में हम्बोल्ट जलधारा बहती है? तो हम्बोल्ट जलधारा बहती है दक्षिणी गोलार्ध में और ये अमेरिका में बहती है। हम्बोल्ट जो जलधारा है ये कैसी जलधारा है? तो ये ठंडी जलधारा है। और हम्बोल्ट जलधारा का अन्य नाम कहेगा तो पेरू की जलधारा है। हम्बोल्ट जलधारा की अन्य नाम पेरू की जलधारा हो जाएगा। चुक्सी सागर निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आर्कटिक महासागर में। और आर्कटिक महासागर में आर्कटिक जो महासागर है ये सबसे छोटा महासागर है। महासागर की संख्या हो जाएगा पाँच और सबसे छोटा हो जाएगा आर्कटिक महासागर। सबसे बड़ा कहेगा तो प्रशांत महासागर हो जाएगा। और बरमुंडा जो त्रिभुज है ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, सुदूर दक्षिण में स्थित लैंडलॉक्ड देश कौन सा है? यानी कि भू अवस्थित देश कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा लेसेथो। सुदूर दक्षिण में स्थित भू अवस्थित देश हो जाएगा लेसेथो। और भू अवस्थित देशों की संख्या चौवालीस है और सबसे बड़ा कहेगा तो कजाकिस्तान हो जाएगा और इसकी राजधानी कहेगा तो अस्ताना है। बाकी देखते हैं, नाइजर की राजधानी कहेगा तो नियामी हो जाएगा। बत्तीस नंबर हो जाएगा, किलीमांजारो पर्वत किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है किलीमांजारो स्थित है तंजानिया में। विक्टोरिया झील कहेगा अफ्रीका के किस देश में स्थित है? तो विक्टोरिया जो झील है तंजानिया, युगांडा और केन्या में स्थित है। तंजानिया, युगांडा और केन्या में स्थित है। तंजानिया का राजधानी हो जाएगा डोडोमा, युगांडा की राजधानी कहेगा तो कंपाला होता है और वही केन्या की राजधानी कहेगा तो नैरोबी हो जाएगा। नामीबिया का राजधानी हो जाएगा विंडहॉक और घाना का प्राचीन नाम कहेगा तो गोल्ड कोस्ट था। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर हो जाएगा, पोलर सिल्क रोड निम्नलिखित में से कौन सा देश बना रहा है? तो ये चीन बना रहा है। डूबते हुए सूर्य का देश कहेगा तो ब्रिटेन को कहते हैं और उगते हुए सूर्य का देश हो जाएगा जापान। रूस का विघटन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में और पंद्रह गणतंत्र में हुआ था। भारत के कितने राज्य पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करता है? तो तीन राज्य और एक जम्मू कश्मीर साझा करता है, यानी केंद्र शासित प्रदेश एक और तीन गो राज्य। तीन राज्य में हो जाएगा पंजाब, गुजरात और राजस्थान और एक हो जाएगा जम्मू कश्मीर। बांग्लादेश से पांच भारतीय राज्य सटे हैं और चीन से भी पांच भारतीय राज्य सटे हैं। म्यांमार से कहेगा तो चार भारतीय लगते हैं और भूटान से भी चार लगते हैं। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, इको मार्क का चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो ये लेबल लगाने की व्यवस्था को प्रदर्शित करता है और ये क्या करता है? तो उत्पादों के जांच के लिए इको मार्क का चिन्ह लगाया जाता है। मिट्टी के जो बर्तन में पानी ठंडा रहता है इसका कारण कहेगा तो वाष्पीकरण हो जाएगा। राष्ट्रीय पशु चिकित्सा केंद्र कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश के रायबरेली में स्थित है राष्ट्रीय पशु चिकित्सा केंद्र। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। आगे देखेंगे छत्तीस नंबर हो जाएगा, चिकित्सा के क्षेत्र में गोल्डन आवर इनमें से किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा हार्ट अटैक से। चिकित्सा के क्षेत्र में गोल्डन आवर इनमें से किससे संबंधित है? तो हार्ट अटैक से। और चिकित्सा शास्त्र की चिकित्सा शास्त्र के जनक आएगा तो हिपोक्रेटस हो जाएंगे। कैंसर के उपचार में कोबाल्ट के समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सैंतीस नंबर हो जाएगा, एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया है, उसके रक्त समूह की जांच के लिए समय नहीं है, उसे निम्न में से कौन सा रक्त दिया जाना चाहिए? तो उसे हम लोग ओ नेगेटिव रक्त देंगे, क्योंकि ओ नेगेटिव जो रक्त समूह है ये, ये किसी को भी दिया जा सकता है। ओ जो रक्त समूह है उस उसे कहते हैं सार्वदाता रक्त समूह। यहाँ गलत है, सार्वदाता रक्त समूह कहेगा कौन सा हो जाएगा? तो ओ हो जाएगा। और ओ रक्त समूह यानी कि ओ रक्त समूह में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है और ए बी रक्त समूह में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। ए बी को सार्व अदाता रक्त समूह कहते हैं और वे सार्वदाता कहेगा तो ओ को कहते हैं और सर्व आ अदाता यानी कि लेने वाला कहेगा तो ए बी हो जाएगा। रक्त समूह के खोज किए गए थे लैंडस्टीनर ने। रक्त समूह के खोज किसने किया था? लैंडस्टीनर ने किए थे। आगे देखेंगे अड़तीस नंबर हो जाएगा, जब तक व्यक्ति वृद्ध होते जाता है तो समयांतर उसका रक्त का दाब क्या होगा? तो ये बढ़ते जाता है, यानी बूढ़ा होने पर किसी व्यक्ति का रक्त दाब क्या होगा? तो बढ़ जाएगा। दौड़ते दौड़ते समय यानी कि दौड़ लगाते समय किसी व्यक्ति का रक्तदाब क्या होता है? तो ये बढ़ जाता है और सोते समय घट जाता है। रक्तदाब मापा जाता है, रक्तदाब कहेगा तो कैसे मापा जाता है? स्फैग्नोमैनोमीटर से। यहाँ स्फैग्नो होगा रक्त दाब मापा जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर से, और केवल मैनोमीटर से कहेगा तो गैस का दाब मापा जाता है। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग किस कार्य में होता है? तो ये द्रव्य मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में क्रोमेटोग्राफी की प्रयोग किया जाता है। ठोस को गैस से अलग करने में यानी कि गैस को ठोस से अलग करने में इसका हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन ये है कि ये ठोस से सीधे गैस में परिवर्तित होता है। पदार्थों की संरचना के अनुसार सभी पदार्थ परमाणु के बने होते हैं। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा चालीस नंबर, स्तंभ ए को स्तंभ बी से मिलान करना है, इसमें उत्पाद उत्पाद हो जाएगा, इसमें स्रोत हो जाएगा। फॉर्मिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है चींटी के डंक में, और साइट्रिक अम्ल पाया जाता है नींबू में, और टार्ट्रिक अम्ल कहेगा तो इमली में पाया जाता है। और नींबू के पीएच मान कहेगा तो दो पॉइंट दो हो जाएगा, सिरका के हो जाएगा दो पॉइंट चार, नींबू के दो पॉइंट दो, सिरका के दो पॉइंट चार और शराब के दो पॉइंट आठ होता है। आगे देखेंगे इकतालीस नंबर हो जाएगा, लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है, तो लोहा प्राप्त किया जाता है हेमेटाइट से, और इसका सूत्र हो जाएगा F E two O three, और ये भारत में सबसे अधिक पाया जाता है। वही मैग्नेटाइट से भी लोहा प्राप्त किया जाता है जिसका सूत्र होता है F E three O four, और ये सबसे अच्छा होता है। मोनाजाइट प्राप्त किया जाता है, मोनाजाइट का सर्वाधिक उत्पादन भारत के केरल से होता है, और ये कहेगा मोनाजाइट किसका अयस्क है, तो ये थोरियम का अयस्क है। यूरेनियम का अयस्क हो जाएगा पिच ब्लेड। एक नैनोमीटर निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? एक नैनोमीटर दस के पावर माइनस नौ मीटर के बराबर होता है, सेंटीमीटर में कहेगा तो दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर हो जाएगा। और एक एंगस्ट्रॉम के मान होता है दस के पावर माइनस दस मीटर, सेंटीमीटर में कहेगा तो माइनस आठ, दस के पावर माइनस आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। आगे देख लेंगे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो ये प्राप्त किया जाता है द्रव्यमान। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो द्रव्यमान। और जड़त्व का माप कहेगा कौन सी है? तो जड़त्व का माप होता है द्रव्यमान। बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण, वही त्वरण बराबर होता है वेग गुणे समय। आगे देखेंगे चौवालीस नंबर हो जाएगा, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होती है। जहाँ घर्षण कम होगा वहाँ चलने में कठिनाई होगी। अपकेंद्रीय बल कहेगा, अपकेंद्रीय बल क्या है? तो अपकेंद्रीय बल आभासी बल है और घर्षण बल क्षयकारी बल है। अपकेंद्रीय बल हो जाएगा आभासी बल और घर्षण बल हो जाएगा क्षयकारी बल। आगे देख लेंगे पैंतालीस नंबर हो जाएगा, प्रतिरोध का मान क्या होगा यदि परिपथ में विद्युत धारा का विद्युत धारा 10 एम्पियर तथा विभवांतर 12 वोल्ट हो। प्रतिरोध का मान बताना है जिसमें विद्युत धारा 10 एम्पियर है और विभवांतर 12 वोल्ट है। तो इसका सूत्र होता है आर बराबर we by आई। तो आर पूछ रहा है यानी कि प्रतिरोध पूछ रहा है, वी का मान दिया है 12 और वही आई का मान दिया है 10, तो भाग देने पर 1.2 ओम हो जाएगा। यदि चलती हुई वस्तु का वेग दोगुना हो जाए तो उस तो उस वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी? जब वेग दोगुना होगा तो उसके गतिज ऊर्जा चार चार गुना हो जाएगी। वेग दोगुना होने पर गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाएगा। इसका सूत्र होता है one by two M V square. यहाँ भी दोगुना करने पर भी का स्क्वायर कीजिएगा तो चार हो जाएगा। वही संवेग दोगुना होने पर, वेग दोगुना होने पर संवेग क्या होता है, ये दोगुना ही रहता है। आगे देखेंगे सैंतालीस नंबर हो जाएगा, मरुस्थल में मृग मरीचिका उत्पन्न होने के का क्या कारण है? तो ये कारण हो जाएगा प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परिवर्तन। और प्रकाश का अपवर्तन के उदाहरण हो जाएगा आकाश में तारे का टिमटिमाना या पानी में रखी छड़ी को तिरछा दिखाई देना। प्रकाश का विखंडन का उदाहरण हो जाएगा जो सूर्य में हाइड्रोजन है ये हीलियम में परिवर्तन परिवर्तन होता है, इसका कारण हो जाएगा प्रकाश का विखंडन। आगे देखेंगे सैंतालीस नंबर हो जाएगा सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा, सेल्सियस पर कहेगा तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस हो जाएगा और केल्विन में होता है 310 केल्विन, फारेनहाइट में होता है छियानवे पॉइंट छः फारेनहाइट। और इसे चेंज कर सकते हैं सी बाई फाइव और एफ माइनस बत्तीस बटे नाइन पर। किस सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है? तो जेट इंजन कार्य करता है रैखिक संवेग संरक्षण पर। और द्रव्यमान संरक्षण का नियम है द्रव्य का न तो निर्माण होता है न ही विनाश, केवल इसका स्वरूप बदलता है। और वही ऊर्जा में हो जाएगा, ऊर्जा का न तो निर्माण किया जा सकता है और न ही विनाश, केवल इसका जो है ट्रांसफर या परिवर्तन किया जा सकता है। आगे देखेंगे पचास नंबर हो जाएगा, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे? तो फाउंटेन पेन के आविष्कार किए थे वाटरमैन। और वही लेजर का आविष्कार किसने किया था? तो टी एच मेनन यानी कि थियोडर मेनन किए थे। डायनामाइट के आविष्कार किए थे अठारह सौ सड़सठ में अल्फ्रेड नोबेल। टेलीविज़न के आविष्कार कहेगा किसने किया था? तो जे एल बेयर्ड किए थे। और विश्व टेलीविज़न दिवस इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है। आगे कुछ वन लाइनियर क्वेश्चन है, देखते हैं। यूरोप महाद्वीप के बारे में जानते हैं। प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है तो ये कहा जाता है यूरोप महाद्वीप को। यूरोप की सबसे लंबी नदी कहेगा तो ये हो जाएगा वोल्गा नदी। फैशन की नगरी के रूप में जाना जाता है फ्रांस को और किसानों का देश भी फ्रांस को कहते हैं।
विश्व का अन्न भंडार के रूप में जाना जाता है यूक्रेन को, और यूक्रेन के राजधानी कहेगा तो कीव हो जाएगा। प्रसिद्ध ब्लैक फॉरेस्ट स्थित है जर्मनी में, यानी कि काला जंगल कहाँ स्थित है? जर्मनी में। और काला पर्वत कहेगा तो भूटान हो जाएगा। झीलों के देश हो जाएगा फिनलैंड। झीलों के देश किसे कहते हैं? तो फिनलैंड को। यूरोप का भारत कहा जाता है इटली को, क्योंकि कृषि प्रधान देश होने के कारण। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है तो ये अलग करता है English Channel. Playground of Europe के नाम से जाना जाता है स्विट्जरलैंड को, यानी कि यूरोप के खेल के मैदान किसे कहते हैं? स्विट्जरलैंड को। और कॉकपिट ऑफ यूरोप कहेगा तो कॉकपिट ऑफ यूरोप हो जाएगा बेल्जियम। इटली की गंगा कहा जाता है पो नदी को। काकेशस राज्य के रूप में जाना जाता है जॉर्जिया को, आर्मेनिया एवं अजरबैजान को। काकेशस राज्य के रूप में जाना जाता है जॉर्जिया, आर्मेनिया एवं अजरबैजान को। कॉकपिट ऑफ यूरोप कहते हैं बेल्जियम को। आगे देखेंगे विभिन्न देश एवं उनके बीच स्थित पर्वत हो जाएगा, जो कि सभी महत्वपूर्ण है। पेरीनीज पर्वत कहेगा किस किस देश के बीच स्थित है? तो फ्रांस एवं स्पेन के बीच स्थित है पेरीनीज पर्वत। आल्प्स पर्वत कहेगा तो फ्रांस एवं इटली के मध्य स्थित है। जूरा पर्वत हो जाएगा फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड के मध्य। वासेजस पर्वत हो जाएगा फ्रांस एवं जर्मनी के मध्य। इसमें तो ये दोनों पूछता है पिरनीज कहाँ स्थित है? तो फ्रांस और स्पेन के बीच। आल्प्स कहेगा तो फ्रांस और इटली के बीच। आगे देखेंगे अंटाका अंटार्कटिका में भारत ने अपना पहला शोध केंद्र कब स्थापित किया था? तो ये किया था उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में, जिसका नाम था दक्षिण गंगोत्री। और दूसरा कहेगा तो दूसरा दूसरा शोध केंद्र स्थापित किया गया था जिसका नाम था मैत्री, और इसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। और तीसरा का नाम था हो जाएगा भारती, और इसका गठन किया गया था 2012 में, यानी स्थापित किया गया था 2012 में। निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है चार्ल्स मेटकॉफ को। 1833 के अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल से भारत के गवर्नर जनरल बनने वाले प्रथम कहेगा व्यक्ति कौन थे? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। और वही लॉर्ड रिपन ने जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट था उसे समाप्त किए थे अठारह सौ बयासी में, और इनके शासनकाल में कारखाना अधिनियम भी लागू किया गया था अठारह सौ इक्यासी में। श्वेत विद्रोह भी इन्हीं के शासनकाल में हुआ था। और कहेगा कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लागू किसने किया था? तो ये लागू किए थे लॉर्ड लिटन अठारह सौ अठहत्तर में, और समाप्त किए लॉर्ड रिपन अठारह सौ बयासी में। भारतीय पत्रकारिता के अग्रदूत कहेगा किसे कहते हैं? भारतीय पत्रकारिता के अग्रदूत कहते हैं राजा राम मोहन राय को। मार्ले मिंटो जो सुधार था वो लाया गया था लॉर्ड मिंटो कार्यकाल में उन्नीस सौ नौ में।
नौसेना, नौसेना जो विद्रोह है निम्नलिखित में से किस जहाज से शुरू हुआ? नौसेना विद्रोह शुरू हुआ था H M I E S तलवार जहाज से। और नौसेना जो विद्रोह हुआ था कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था 1946 में। कहेगा कि भारत का सबसे बड़ा नौसेना अड्डा कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कर्नाटक में, जिसका नाम कहेगा तो सी बोर्ड हो जाएगा। भारत के सबसे बड़ा नौसेना अड्डा है। कमाटा गारू क्या था? तो ये कनाडा की यात्रा पर भाड़ा पर लिया गया एक जहाज था, जो कि भाड़ा पर लिए थे बाबा गुरुदत्त ने। आगे देखेंगे 3 नंबर हो जाएगा, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान मजरी सेना और बानर सेना का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी किए थे 6 अप्रैल 1930 में। स्वदेशी आंदोलन हुआ था बंगाल विभाजन के विरोध में। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी 8 और 9 अगस्त 1942 में। असहयोग आंदोलन हुआ था 1 अगस्त 1920 में। गांधी जी को किसने इस बात के लिए राजी किया कि नमक सत्याग्रह को पुरुषों तक सीमित न रखा जाए? तो ये राजी की थी महिला कमला देवी चट्टोपाध्याय ने। विजय लक्ष्मी पंडित ये संयुक्त राष्ट्र संघ के अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला हैं। कहेगा प्रथम कैबिनेट मंत्री भारतीय महिला कौन थी? तो ये हो जाएंगी राजकुमारी अमृता कौर और ये स्वच्छ मंत्री थी। सरोजिनी नायडू कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाली प्रथम भारतीय महिला थी या किसी भी राज्य के राज्यपाल बनने वाली प्रथम महिला हो जाएंगी जो कि उत्तर प्रदेश के बनी थी। इन्होंने कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन के अध्यक्षता की थी 1925 में। और कांग्रेस के प्रथम महिला कहेगा तो एनी बेसेंट थी अध्यक्ष, जो कि कलकत्ता अधिवेशन के 1917 में बनी थी। आगे देखेंगे 5 नंबर हो जाएगा, उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस और उनके वामपंथी समर्थकों द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई? तो यह की गई थी फॉरवर्ड ब्लॉक के, जो कि उन्नीस सौ उनचालीस में किया गया था। भारत नौजवान सभा की स्थापना किसने किया था? तो ये किए थे भगत सिंह। आज़ाद हिंद फौज के गठन किया गया था 1942 में। भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने और किस वर्ष की? भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुआ था 1925 में और ये गठन किए थे एम एन राय ने। वही कहेगा वेदांत कॉलेज की स्थापना 1825 में किसने किया था? वेदांत कॉलेज की स्थापना किए थे राजा राम मोहन राय। इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की भी किए थे 1828 में। और आत्मीय सभा के कहेगा स्थापना कब किए थे? तो 1815 में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की। आगे देखेंगे सात नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन के संबंध में कहा था कि हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर आगे सौ वर्ष तक नहीं मिलेगा? तो ये बोले थे महात्मा गांधी। खिलाफत आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में। द इंडिपेंडेंट कहेगा पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ये हो जाएंगे मोतीलाल नेहरू। द इंडिपेंडेंट पत्रिका के संपादक हो जाएंगे मोतीलाल नेहरू। और इसका कहेगा कि द इंडिपेंडेंट पत्रिका का संपादन कहाँ से होता था? इलाहाबाद में। और कब? तो उन्नीस सौ उन्नीस में। जो कांग्रेस के दूसरी बार कांग्रेस के दूसरी बार अधिवेशन हुआ था बिहार में, वो कब हुआ था? तो ये हुआ था गया उन्नीस सौ बाईस में, जिसका अध्यक्ष अध्यक्षता किए थे चितरंजन दास। और पहली बार कांग्रेस का अधिवेशन बिहार में हुआ बांकीपुर, जो कि उन्नीस सौ बारह में हुआ था। मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहला गवर्नर बने थे। आगे देखेंगे आठ नंबर हो जाएगा, पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? पाकिस्तान शब्द का प्रयोग पहली बार किए थे चौधरी रहमत अली। और पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे लियाकत अली। मोहम्मद इकबाल ने तराना ए हिंद के गठन किए थे। मोहम्मद इकबाल तराना ए हिंद के गठन किए थे। और वही कहेगा कि एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना अलीगढ़ में किसने किया था? तो ये किए थे सर सैयद अहमद का। डेट कहेगा तो अठारह सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ बीस में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज्य सभा रख लिया? तो ये हो जाएगा all India home rule league. उन्नीस सौ बीस में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज्य सभा रख लिया था? तो all India home rule league ने। होम रूल लीग के गठन किए थे बीजी तिलक और एनी बेसेंट उन्नीस सौ सोलह में। हिंदू महासभा का गठन किया गया था मदन मोहन मालवीय द्वारा, डेट कहेगा तो उन्नीस सौ पंद्रह में। साउथ इंडियन लिबरल फेडरेशन का नाम बदलकर जस्टिस पार्टी कर दिया गया था। उन्नीस सौ पाँच में the servants of India society के गठन का किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले किए थे और ये महात्मा गांधी के गुरु भी थे। आगे देखेंगे दस नंबर हो जाएगा, किस हड़प्पा स्थल से चावल उगाने का साक्ष्य प्राप्त होता है? तो ये रंगपुर से हो जाएगा, जो कि गुजरात में स्थित है। और चावल के साथ कोल्डिहवा भी होता है। चावल का साक्ष्य कहेगा पहली बार कहाँ से मिला था? तो कोल्डिहवा से हो जाएगा, कोल्डिहवा और रंगपुर। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो यहाँ से मिला है, कहाँ से एक मूर्ति मिला है और ये मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा कहेगा तो ये भी पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा से शव दफनाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। और मिट्टी का बना हुआ हल कहाँ से प्राप्त हुआ है? बनीवाली से, जो कि हरियाणा में स्थित है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा ग्यारह नंबर, वैदिक काल में निम्नलिखित में से किस संस्कार से दूसरे जन्म का आरंभ माना जाता था? तो ये हो जाएगा शिक्षा की शुरुआत के लिए उपनयन संस्कार से। वैदिक काल के कार्यकाल कहेगा तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक था। पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक के कार्यकाल कहेगा पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व था। और उत्तर वैदिक काल के उत्तर वैदिक काल का कार्यकाल कहेगा तो एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक था। वैदिक काल में पहली बार लोहा का प्रयोग किया गया था। आगे देखेंगे बारह नंबर हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में अग्नि पूजा किस स्थान पर खोजी गई थी? यानी कि अग्नि पूजा का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो कालीबांगा और लोथल दोनों हो जाएगा। कालीबांगा से जूते हुए खेत का भी साक्ष्य प्राप्त होता है। और सुर घोड़े का जो अवशेष मिला है कहाँ से मिला है? तो ये मिला है सुरकोटदा से। और ये कहाँ स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। आलमगीरपुर जो है ये महाराष्ट्र में है और ये सिंधु सभ्यता की पूर्वी बिंदु थी। चन्हुदड़ो कहेगा तो ये पाकिस्तान में है। निम्नलिखित में से किस एक का श्रेय समुचित रूप से निम्बार्काचार्य को दिया जाता है? निम्बार्काचार्य कहेगा तो ये द्वैत द्वैतवाद के समर्थक थे। और वही शुद्ध द्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? शुद्ध द्वैतवाद के कहेगा तो बल्लभाचार्य हो जाएंगे। और द्वैतवाद के प्रवर्तक कहेगा तो माधवाचार्य हैं। विशिष्ट द्वैतवाद के कहेगा तो रामानुजाचार्य हो जाएंगे। अब से देख लेते हैं, द्वैत द्वैतवाद के कहेगा तो निम्बार्काचार्य हो जाएंगे, शुद्ध द्वैतवाद के कहेगा तो बल्लभाचार्य हो जाएंगे। और द्वैतवाद के प्रवर्तक थे माधवाचार्य और विशिष्टवाद के प्रवर्तक थे रामानुजाचार्य। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, भारतीय संविधान के भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद पच्चीस संबंधित है। भारतीय संविधान के जो भाग तीन है उसमें अनुच्छेद पच्चीस किससे संबंधित है? तो धर्म की स्वतंत्रता से। मौलिक अधिकार का उल्लेख अनुच्छेद कहेगा तो बारह से पैंतीस तक है। समानता के अधिकार किस अनुच्छेद में है? चौदह में है। अल्पसंख्यकों की स्वतंत्रता का अधिकार उनतीस तीस में है। संपत्ति के अधिकार को पहले मौलिक अधिकार में रखा गया था, लेकिन चौवालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में, अब उसे विधिक अधिकार बना दिया गया है और संपत्ति का अधिकार फिलहाल तीन सौ के क में रखा गया है। भारतीय संविधान के किस भाग में व किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधानों का उल्लेख मिलता है? बोल रहा है कि किस भाग और किस अनुच्छेद में नागरिकता का उल्लेख मिलता है, तो भाग दो नागरिकता से संबंधित है, अनुच्छेद कहेगा तो पाँच से ग्यारह तक। नागरिकता कहेगा किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये लिया गया है ब्रिटेन से। और भारत में एकल नागरिकता पाई जाती है, यानी कि भारत में कहेगा कौन सी नागरिकता लागू है, तो एकल नागरिकता लागू है। भाग एक का क से क तक है, भाग जो एक है अनुच्छेद एक से चार तक है और इसमें राज्य और संघों का उल्लेख मिलता है।
भाग तीन में मौलिक अधिकार का उल्लेख है जो कि अमेरिका के संविधान से लिया गया है। और भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है और ये लिया गया है आयरलैंड के संविधान से और ये छत्तीस से इक्यावन तक, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। सोलह नंबर हो जाएगा, कृषि और पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक आधार पर करने का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अंग में है? तो ये मिलता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। कृषि एवं पशुपालन कहेगा किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद अड़तालीस में। मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद इक्यावन के क में। मौलिक कर्तव्य लिया गया है रूस के संविधान से और मौलिक अधिकार कहेगा तो अमेरिका से। राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिया गया है आयरलैंड से। छठी अनुसूची क्या है? तो छठी जो अनुसूची है इसमें चार राज्यों के जनजाति के प्रशासन के बारे में उल्लेख किया गया है और ये चार राज्य हो जाएगा एटीएम मिजोरम, ये ट्रिक है, ए से हो जाएगा असम, टी से हो जाएगा त्रिपुरा, एम से मेघालय और एक मिजोरम। ये चार राज्यों के जनजाति प्रशासन के बारे में उल्लेख किया गया है छठी अनुसूची में। आगे देखेंगे सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है? तो सदन हो जाएगा राज्यसभा। ये सदन संसद के दो सदन होते हैं, एक होता है राज्यसभा और एक होता है लोकसभा। राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं और लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं। और राज्य का एक संसद के कहे कितने अंग होते हैं तो संसद के तीन अंग हो जाएंगे, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा के जो अध्यक्ष चुन, चुने जाते हैं वो चुने जाते हैं अनुच्छेद तिरानवे के तहत। और राज्यसभा के कहेगा सभापति उपराष्ट्रपति होंगे, ये किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद चौंसठ के तहत। विधानसभा का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 170 में। वही विधान परिषद कहेगा तो एक अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद का उल्लेख किया गया है। विधानसभा हो जाएगा 170। मंत्री परिषद का गठन किया जाता है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? तो उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ा या घटा सकते हैं संसद, और संसद का उल्लेख मिलता है अनुच्छेद उनासी के तहत। भारत में एक राष्ट्रपति होंगे, इसका उल्लेख कहाँ है? तो अनुच्छेद बावन में है। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो अनुच्छेद 124 के वन के तहत। प्रथम कहेगा कि विधि आयोग का गठन कब किया गया था? प्रथम विधि आयोग के गठन किया गया था अधिनियम 1833 के तहत 1834 में। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में किसी विधेयक को धन विधेयक प्रमाणित करने के लिए कौन अधि कौन प्राधिकृत है? यानी कि कौन किसी धन विधेयक को प्रमाणित कर सकता है? तो ये करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। प्रथम वित्त आयोग के गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में। और वित्त आयोग के गठन का उल्लेख किया गया अनुच्छेद दो सौ अस्सी में। वित्त आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में और वित्त आयोग का उल्लेख किया गया है किस में? तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी में।
देश के प्रथम नागरिक कौन होते हैं? तो ये राष्ट्रपति होते हैं। देश के प्रथम नागरिक राष्ट्रपति होते हैं और प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं अनुच्छेद पचहत्तर के तहत। राज्य विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? राज्य विधान परिषद के एक बटे जो तीन सदस्य हैं, एक तिहाई सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं। और विधान परिषद के सदस्य के जो न्यूनतम आयु है तो ये होता है तीस बरिस, और विधानसभा के सदस्य की न्यूनतम आयु कहेगा तो पच्चीस बरिस होता है। विधान परिषद में कम से कम जो है न्यूनतम कहेगा विधान परिषद के न्यूनतम सदस्य की जनसंख्या कितनी हो सकती है? चालीस। और वही विधानसभा के न्यूनतम कहेगा तो साठ सदस्य हो सकते हैं न्यूनतम, और कुछ राज्य में अपवाद भी है। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? तो ये हो जाएंगे महबूब अल हक, और ये पाकिस्तान के थे। मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? महबूब अल हक का। मानव विकास सूचकांक पेश करने वाले पर भारत के कहेगा प्रथम राज्य कौन सा था? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश। नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पाने वाले प्रथम भारतीय कहेगा कौन थे? तो अमर्त्य सेन थे, और इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, और इनको भारत रत्न मिला था उन्नीस सौ निन्यानवे में। अर्थशास्त्र के पिता कहेगा किसे कहते हैं? तो एडम स्मिथ को कहते हैं। निम्नलिखित करों में से कौन सा केंद्र सरकार के लिए राजस्व का एक स्रोत नहीं है? तो ये हो जाएगा आयकर। आयकर जो है केंद्र सरकार के लिए एक राजस्व का स्रोत नहीं है। सीमा शुल्क एक अप्रत्यक्ष कर है, और अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति कहेगा तो रेखी समिति हो जाएगा। वांचू समिति का संबंध हो जाएगा प्रत्यक्ष कर से, जो कि निगम कर और भू राजस्व कर ये सभी प्रत्यक्ष कर है, और सीमा शुल्क जो है अप्रत्यक्ष कर है। निगम कर कंपनी का जो शुद्ध आय है उस पर लागू होता है। आगे देखेंगे, भारत में सबसे पहले किस राज्य में मूल्य वर्धित कर लागू हुआ था? यानी कि वैट किस राज्य में भारत में पहले बार लागू हुआ था? तो राज्य हो जाएगा हरियाणा। और झारखंड बिहार से अलग हुआ था पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में। कहे किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो ये हो जाएगा दिल्ली। और वैट जो है ये अप्रत्यक्ष कर है। सबसे छोटा कहेगा तट रेखा वाला राज्य कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा गोवा। और सबसे बड़ा तट रेखा वाला राज्य हो जाएगा गुजरात, और गुजरात के बाद कहेगा तो चेन्नई हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका में दक्षिण अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास के मैदान का नाम क्या है? दक्षिण अमेरिका जो अर्जेंटीना, दक्षिण अमेरिका के देश हो जाएगा अर्जेंटीना, और यहाँ के घास मैदान को पंपास कहते हैं। मध्य एशिया के घास के मैदान को स्टेपीज कहेंगे, और उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो प्रेयरी कहते हैं। और अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान को कहते हैं वेल्ड, और उष्णकटिबंधीय घास के मैदान यानी कि अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को सवाना कहते हैं, और शीतोष्ण घास के मैदान को वेल्ड कहते हैं।
सर्वग्राही मिट्टी के रूप में किसे जाना जाता है? तो लाल मिट्टी को सर्वग्राही मिट्टी के रूप में जाना जाता है। क्षारीय मिट्टी को, क्षारीय जो मिट्टी है उसे उपजाऊ बनाने के लिए चूना का प्रयोग किया जाता है। काली मिट्टी का अन्य नाम कहेगा तो रेगुर मिट्टी है और इसमें सर्वाधिक कपास का, इसमें सर्वाधिक किसका उत्पादन होता है? तो कपास का। भारत में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी कहेगा तो जलोढ़ मिट्टी हो जाएगा और इसमें पोटास की मात्रा अधिक होती है और कार्बनिक पदार्थ की भी मात्रा अधिक होती है। सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी भी कहेगा तो ये हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर है, भारत में कौन सा स्थान ज्वारीय तरंगों द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है? तो ये हो जाएगा कच्छ की खाड़ी, जो कि गुजरात में स्थित है। खंभात की खाड़ी का पहले नाम कहेगा तो कैम्बे की खाड़ी भी था। मन्नार की खाड़ी द्वारा भारत और श्रीलंका अलग होते हैं। लक्षद्वीप समूह कहेगा कहाँ स्थित है? तो ये अरब सागर में स्थित है और यहाँ जो व्यक्ति रहते हैं उनकी भाषा मलयालम है। ग्रेट साल्ट झील कहाँ स्थित है? ग्रेट साल्ट झील स्थित है अमेरिका में। और सबसे खारा पानी की झील कहेगा तो तुर्की में, तुर्की में स्थित है, जिसका नाम है वान झील। ये विश्व में सर्वाधिक खारे पानी के झील हैं। पुलिकट झील कहाँ स्थित है? तो ये भारत के आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य के सीमा पर स्थित है। इराक का कहेगा प्राचीन नाम क्या था? तो मेसोटोपिया। इराक के प्राचीन नाम हो जाएगा मेसोटोपिया। आगे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमिलित नहीं है? तो इसमें जो नागार्जुन नागार्जुन सागर बांध है ये गोदावरी नदी पर नहीं है। नागार्जुन सागर बांध ये कृष्णा नदी पर स्थित है, राज्य कहेगा तो आंध्र प्रदेश में। और गोदावरी नदी पर स्थित बांध हो जाएगा पोचमपाद बांध और ये भी आंध्र प्रदेश में है। भाखड़ा नांगल बांध ये सतलज नदी पे पंजाब राज्य में है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पे है, गुजरात राज्य में। हीराकुड बांध कहेगा तो महानदी पे और राज्य कहेगा तो उड़ीसा में है। आगे देखेंगे पश्चिमी एवं पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ पे होता है? तो ये होता है नीलगिरी के पहाड़ियों पर। और नीलगिरी के पहाड़ी की सबसे ऊंचा चोटी कहेगा तो इसका नाम है डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची कहेगा तो अनैमुदी पर्वत हो जाएगा, जो कि अन्नामलाई पहाड़ियों में स्थित है। और अनाईमुदी के ऊंचाई कहेगा तो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर हो जाएगा। कोडाई कनाल जो पर्वत है ये पालनी पहाड़ियों के पालनी पहाड़ी में सम्मिलित है, यानी कि पालनी पहाड़ी के अंश है। कार्डेमम की पहाड़ी कहाँ स्थित है? कार्डेमम की पहाड़ी केरल राज्य में है और इसे इलायची पहाड़ी के उपनाम से भी जाना जाता है। तीस नंबर हो जाएगा, शैतान का गोल्फ, शैतान का गोल्फ कोर्स नाम से प्रसिद्ध मृत्यु घाटी किस देश में स्थित है? शैतान का गोल्फ कोर्स नाम से प्रसिद्ध मृत्यु घाटी किस देश में स्थित है? तो यह स्थित है अमेरिका में। चिली कहाँ स्थित है? तो चिली जो देश है ये दक्षिण अमेरिका के समृद्ध देश है। साइबेरिया क्षेत्र कहाँ है? तो ये यूरोप और एशिया के जो भाग है उसे साइबेरिया क्षेत्र कहते हैं। अफगानिस्तान में जो पंचशील घाटी है यह अफगानिस्तान में स्थित है। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, आज़ाद दस्ता के गठन के स्थान एवं कार्य क्षेत्र का चयन करें। जो आज़ाद दस्ता के स्थान था वो नेपाल और गठन नेपाल में हुआ था, कार्य क्षेत्र कहेगा तो संपूर्ण भारत था। आज़ाद दस्ता का गठन हुआ था नेपाल में, कार्य क्षेत्र हो जाएगा संपूर्ण भारत। आज़ाद दस्ता का गठन किए थे जयप्रकाश नारायण, इनका उपनाम कहेगा तो लोकनायक था। और इनको प्रसिद्धि कब मिली थी? तो जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 1942 में, उस समय इनको प्रसिद्धि मिली थी। जन नायक के नाम से किन्हें जानते हैं? जन नायक के नाम से जानते हैं कर्पूरी ठाकुर को, और लोक नायक के नाम से जानते हैं जयप्रकाश नारायण को। अंत्योदय का विचार कहेगा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ही दिए थे। बत्तीस नंबर हो जाएगा, प्राकृतिक धरोहर और स्थान और स्थल है जिसको मिलान करना है, और कह रहा है कि निम्न में से कौन सा युग में सुमिलित नहीं है। तो इसमें एलिफेंटा की गुफाएं सुमिलित नहीं है, ये कर्नाटक में नहीं, ये महाराष्ट्र में स्थित है। और फतेहपुर सीकरी स्थित है उत्तर प्रदेश में। सुंदरबन नेशनल पार्क कहेगा तो पश्चिम बंगाल में। और भारत के सबसे बड़ा आर्द्रभूमि क्षेत्र कहेगा तो पश्चिम बंगाल हो जाएगा, और सबसे छोटा कहेगा तो रेणुका झील जो कि हिमाचल प्रदेश में है। सूर्य मंदिर ये स्थित है उड़ीसा में। कोणार्क के सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा में स्थित है, और इसे बनवाए थे नरसिंह देव प्रथम ने। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर हो जाएगा, एस्थेनोस्फीयर पृथ्वी के स्ट्रोंटियम नवासी के ऊपरी हिस्से का अत्यधिक शयान यांत्रिक रूप से दुर्बल एवं तन्यीय विकृतिशील क्षेत्र है। आपसे पढ़ते हैं, एस्थेनोस्फीयर पृथ्वी के स्ट्रोंटियम नवासी के ऊपरी हिस्सों का अत्यधिक शयान यांत्रिक रूप से दुर्बल एवं तन्यीय विकृतिशील क्षेत्र है। आयोडीन 131 का प्रयोग कहाँ पे होता है? आयोडीन जो 131 समस्थानिक है, इसका प्रयोग किया जाता है घेंघा रोग में या थायराइड जो कैंसर है इसके उपचार में। फास्फोरस बत्तीस का प्रयोग किया जाता है ल्यूकेमिया के उपचार में। विटामिन सी के विषय में सत्य कथन चुनिए, तो यह प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है, ये सही है। गर्म करने पर यह नष्ट हो जाता है, यह भी सही है। और यह दूध में नहीं पाया जाता है, यह भी सही है। यह मानव शरीर से संक्रमण को रोकने वाला विटामिन है, ये सही नहीं है। वन टू थ्री जो है ये सही है। और विटामिन सी कहेगा कहाँ पाया जाता है तो संतरा में पाया जाता है। और इसका रासायनिक नाम कहेगा तो एस्कॉर्बिक अम्ल हो जाएगा। और इसका कार्य कहेगा तो घाव, घाव को भरने में इसका कार्य है, यानी कि मानव शरीर के घाव को भरने में भाग लेता है विटामिन सी। पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं ऊंचे ताप को मापने के लिए। अपेक्षित आर्द्रता का माप किया जाता है हाइग्रोमीटर से, और अपेक्षित घनत्व कहेगा तो हाइड्रोमीटर से मापते हैं। आर्द्रता हो जाएगा हाइग्रोमीटर से, घनत्व हो जाएगा हाइड्रोमीटर से, और वायुमंडलीय दाब मापा जाता है बैरोमीटर से। एक माइक्रोन बराबर होता है जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक मिलीमीटर, और मीटर में कहेगा तो दस के पावर माइनस छः मीटर हो जाएगा। आगे देखेंगे, किसी मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब महत्तम होगी यदि मनुष्य क्या होगा तो वह एक पैर पर खड़ा होगा तो मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब अधिक होगा, और कम कब होगा जब वो लेट जाएगा तो मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया जो बल होगा दाब क्या होगा, दाब कम हो जाएगा। जब एक पैर पर खड़ा होगा तो दाब अधिक होगा और जब लेट जाएगा तो कम हो जाएगा। पृथ्वी जो है ये सूर्य से एक सौ नौ जो सूर्य है पृथ्वी से एक सौ नौ गुना बड़ा है, सूर्य पृथ्वी से एक सौ नौ गुना बड़ा है। आगे देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में यह अंतर है कि जो नाभिकीय रिएक्टर है इसमें जो श्रृंखला होती है यह नियंत्रित होती है, और परमाणु बम में श्रृंखला क्या होती है तो अनियंत्रित होती है, परमाणु बम में अनियंत्रित होती है। नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है, और नाभिकीय रिएक्टर में कहेगा नियंत्रण के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है तो कैडमियम और बोरोन का छड़ का, और मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है भारी जल और ग्रेफाइट का। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किए थे चार्ल्स न्यूटन, और गति के नियम भी न्यूटन दिए थे। कंप्यूटर का आविष्कार किए थे चार्ल्स बैबेज उन्नीस सौ छियालीस में, और प्रकाश के विद्युत प्रभाव की खोज किए थे अल्बर्ट आइंस्टीन ने, और अल्बर्ट आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इक्कीस में। मायोपिया जिसे निकट निकट दृष्टि दोष कहते हैं को कैसे ठीक किया जाता है? तो ये अवतल लेंस के प्रयोग द्वारा निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। आपको निकट दृष्टि जब दोष हो जाएगा तो जिस व्यक्ति को निकट दृष्टि दोष होगा उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है तो रेटिना के आगे बनता है, और दूर दृष्टि दोष में जो प्रतिबिंब बनता है यह रेटिना के पीछे बनता है, और दूर दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है उत्तल लेंस लगाकर। आगे देखेंगे, इकतालीस नंबर है, बैरोमीटर के पाठ्यक्रम में अचानक गिरावट क्या दर्शाता है? तो अचानक जो गिरावट है ये आंधी एवं तूफान का आना दर्शाता है। और जब धीरे धीरे ऊपर जाएगा तो क्या होगा? तो मौसम साफ रहेगा। और जब धीरे धीरे नीचे आएगा तो उसमें वर्षा होने की संभावना होती है। विद्युत मोटर में क्या होता है? तो विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। वही डायनेमो क्या करता है? तो इसका अपवर्तित होता है, यानी कि इसका उल्टा हो जाएगा। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदलता है हीटर, और ऊष्मा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है थर्मोकपल। आगे देखेंगे, ब्रोमीन सामान्य ताप पर होती है तो ब्रोमीन एक अधातु है और ब्रोमीन सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में आ जाती है। और वही कहेगा कि कौन सी धातु सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में आ जाता है तो ये हो जाएगा पारा, और अधातु कहेगा तो हो जाएगा ब्रोमीन। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड कहेगा तो ये रंगहीन गैस है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड क्या है? तो ये रंगहीन गैस है। सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड होती है। हाइड्रोजन की खोज हुआ था सत्रह सौ छाछठ में, किसने किया था? तो हेनरी कैवेंडिश किए थे, और इसे आवारा तत्व की संज्ञा दी जाती है। भविष्य के ईंधन भी कहेगा तो हाइड्रोजन ही होगा। सल्फर डाइऑक्साइड क्या है? तो इसके प्रदूषण से अम्ल वर्षा होती है। वायुमंडल में सबसे अधिक पाए जाने वाला तत्व कहेगा तो नाइट्रोजन हो जाएगा, जिसकी प्रतिशत है अठहत्तर प्रतिशत। मनुष्यों में वृक्क तंत्र का एक भाग है, तो ये हो जाएगा उत्सर्जन के लिए। मनुष्यों में वृक्क तंत्र जो है ये किसके लिए प्रयोग होता है? तो उत्सर्जन के लिए। और श्वसन के लिए प्रयोग होता है फेफड़ा। यकृत किसके लिए है? तो पोषण के लिए। आगे देखेंगे, छियालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जैव रूपांतरण मानव शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? तो एटीपी से एडीपी में परिवर्तन। तत्काल ऊर्जा के लिए मानव मानव को कार्बोहाइड्रेट दिया जाता है और इसमें कौन कौन से तत्व रहता है? तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। पारिस्थितिकी तंत्र के दो संगठक होते हैं, तो पारिस्थितिकी तंत्र के दो संगठक हो जाएंगे जय और अजय। जय और अजय। पारिस्थितिकी शब्द पहली बार कहेगा किसने दिया था? पारिस्थितिकी शब्द पहली बार दिए थे अर्नेस्ट हैकल ने, और वही पारिस्थितिकी तंत्र शब्द पहली बार किसने दिया था? तो एजी टांसले दिए थे। आगे देख लेंगे, अड़तालीस नंबर हो जाएगा, यदि जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करेगा तो क्या होगा? तो जहाज जो हल्का ऊपर उठ जाएगा, क्योंकि जो नदी के नदी के जो घनत्व होता है वो क्या होता है? समुद्र से, नदी से जो समुद्र का घनत्व होता है अधिक होता है। समुद्र का घनत्व नदी से अधिक होता है, इसके कारण जो जहाज है थोड़ा ऊपर उठ जाता है।
सीटी स्कैन में प्रयोग किया जाता है। सीटी स्कैन में एक्स किरण का प्रयोग किया जाता है और एक्स किरण के खोज किए थे रोएंटजन ने। दृश्य किरण के खोज किसने किया था? तो न्यूटन ने। गामा किरण के खोज किए थे पॉल विलार्ड और अवरक्त किरण के खोज किए थे विलियम हर्शेल। आगे देखेंगे पचास नंबर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन। विद्युत मोटर कम वोल्टेज में प्रयोग करने से जल जाएगा क्योंकि विद्युत मोटर में अगर आप कम वोल्टेज पर चलाइएगा तो ये जल जाता है क्योंकि वोल्टेज कम होने पर विद्युत धारा अत्यधिक प्रभावित होने लगता है। कुछ वन लाइन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते हैं। सूर्य का व्यास है, सूर्य का व्यास सबको बताना है कितना है, तो तेरह लाख बावन हजार किलोमीटर। सूर्य हमारे पृथ्वी से कितना बड़ा है? तो एक सौ नौ गुना बड़ा है या तेरह लाख गुना, लगभग तेरह लाख गुना या पृथ्वी से एक सौ नौ गुना। पृथ्वी को सूर्य ताप का मिलता है, यानी पृथ्वी को जो सूर्य का ताप का कितना भाग मिलता है, तो दो अरबवा भाग मिलता है। पृथ्वी को सूर्य ताप का दो अरबवा भाग मिलता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह सेकेंड। चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में समय लगता है एक पॉइंट तीन सेकेंड। पार्थिव ग्रह या आंतरिक ग्रह किसे कहते हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल को आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह कहते हैं। आगे देखेंगे वही बाह्य ग्रह कहेगा तो इसमें हो जाएगा बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कहेगा तो बुध हो जाएगा और पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कहेगा तो शुक्र हो जाएगा। और सूर्य पृथ्वी दोनों से सबसे दूर ग्रह हो जाएगा वरुण, जिसे नेपच्यून कहते हैं। पृथ्वी स्थित है, पृथ्वी जो ग्रह स्थित है मंगल एवं शुक्र के मध्य, और क्षुद्र ग्रह स्थित होता है मंगल और बृहस्पति के बीच। पश्चिमी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमने वाला ग्रह कहेगा तो शुक्र और अरुण, ये उल्टा दिशा में घूमता है। और वैसे ग्रह जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है तो ये बुध और शुक्र हो जाएगा। सबसे छोटा एवं सबसे हल्का ग्रह कहेगा तो बुध हो जाएगा। सबसे बड़ा एवं सबसे भारी ग्रह बृहस्पति है। आगे देखेंगे किस ग्रह की विशेषता उसकी चुंबकीय गुण का होना होता है, यानी कि बुध पर चुंबकीय क्षेत्र भी पाया जाता है। सबसे गर्म एवं चमकीला ग्रह कहेगा तो शुक्र ग्रह है और इस पर सल्फ्यूरिक अम्ल का उपलब्धि भी है। कौन सा ग्रह घनत्व आकार से लगभग पृथ्वी के समान है? तो ये शुक्र हो जाएगा, इसे पृथ्वी की बहन भी बोलते हैं। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कहेगा तो बृहस्पति हो जाएगा। और फोबोस एवं डिमोस उपग्रह किस ग्रह का है? तो मंगल के। सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया स्थित है, तो ये स्थित है मंगल ग्रह पे। सर्वाधिक घनत्व वाला कहेगा पृथ्वी, सर्वाधिक घनत्व वाला ग्रह कौन सा हो जाएगा? तो ये पृथ्वी हो जाएगा। और न्यूनतम घनत्व वाला ग्रह हो जाएगा शनि।
शनि ग्रह के सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो शनि ग्रह के सबसे बड़ा उपग्रह हो जाएगा टाइटन। वर्तमान में सबसे ज़्यादा उपग्रह वाला ग्रह कहेगा तो शनि हो जाएगा। वर्तमान में इसकी उपग्रह की संख्या कितना है? तो 145 है। अरुण ग्रह की खोज किसने की थी? तो विलियम हर्शल किए थे सत्रह सौ इक्यासी में। लेटा हुआ ग्रह किसे कहते हैं? तो लेटा हुआ ग्रह या गैसों वाला ग्रह कहेगा तो अरुण हो जाएंगे और इसका खोज किए थे विलियम हर्शल सत्रह सौ इक्यासी में। वरुण ग्रह की खोज किसने की थी? जोहान गैले किए थे अठारह सौ छियालीस में। किस ग्रह के चारों ओर मीथेन गैस का संघन बादल छाया रहता है? तो अरुण। सौर मंडल के खोज कहेगा तो किसने किया था? तो कोपरनिकस किए थे। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कहेगा तो चंद्रमा हो जाएगा, जिसे जीवाश्म उपग्रह कहते हैं। सूर्य से पृथ्वी की कुल दूरी हो जाएगा एक सौ उनचास पॉइंट छः मिलियन किलोमीटर। पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं तो घूर्णन के गति के कारण, और पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होता है तो परिक्रमण के कारण। कहेगा चुंबकीय क्षेत्र किस ग्रह पर पाया जाता है? तो बुध पे। सल्फ्यूरिक अम्ल किस ग्रह पर पाया जाता है? शुक्र पर। मीथेन किस ग्रह पर मिलता है? तो वरुण, जिसे नेपच्यून कहते हैं। किस वाद में उच्चतम न्यायालय में यह व्यवस्था दी गई कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है? तो ये दिया गया था केशवानंद भारतीय वाद में, जो कि हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में। और बेरुबाड़ी संघवाद ये हुआ था उन्नीस सौ साठ में, और इसमें कहा गया था कि संसद को प्रस्तावना में संशोधन करने का अधिकार नहीं है। और गोलकनाथ वाद जो ये हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, और इसमें मौलिक अधिकार में संशोधन करने का अधिकार संसद को नहीं है, ये कहा गया था। और मिनर्वा मिल्स जो वाद हुआ था ये उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। दो नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है? तो ये जो राजमन्नार समिति है ये राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है। बाकी धर आयोग और जेबीपी समिति और फजल अली जो आयोग है ये सभी राज्य के पुनर्गठन से संबंधित है। पहली बार भाषा के आधार पर गठन होने वाला राज्य कहेगा तो आंध्र प्रदेश होगा, और इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में, और इसका अध्यक्ष कहेगा तो फजल अली, फजल अली थे। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, भारतीय संविधान में किस आधार पर अल्पसंख्यकों का निर्धारण किया गया है? तो अल्पसंख्यक का निर्धारण किया गया है भारतीय संविधान में भाषाई एवं धार्मिक दोनों आधार पे। संविधान सभा के अध्यक्ष कहेगा कि कौन थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद थे। हितों अल्पसंख्यकों का हितों का संरक्षण का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद उनतीस में। आगे देखेंगे चार नंबर हो जाएगा, संविधान की कार्यप्रणाली की समीक्षा के लिए ग्यारह सदस्यीय आयोग के गठन के वर्ष और अध्यक्ष के सुमेलित युग्म को पहचान कीजिए। तो ये वर्ष हो जाएगा वर्ष 2000 ईस्वी और न्यायमूर्ति एम एन वेंकटचलैया थे। वर्षा के कहेगा पानी गोल किसके कारण होता है? तो वर्षा के पानी गोल होता है पृष्ठ तनाव के कारण और इसका एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। आगे देखेंगे पाँच नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात एवं बाल लिंगानुपात के सही जोड़े का चयन कीजिए। जो 2011 के जनगणना के अनुसार कह रहा है तो भारत की लिंगानुपात थी 1000 पुरुष पर 943 महिलाएं और वही कहेगा बाल लिंगानुपात तो 919 हो जाएगा। जनगणना का महाविभाजक वर्ष कहेगा तो 1921 था और लघु विभाजन कहेगा तो उन्नीस सौ इक्यावन के था। जो 2011 के जनगणना हुआ था वो क्रम से पंद्रहवीं जनगणना था और स्वतंत्र भारत के कहेगा तो सातवीं जनगणना था। जनगणना की शुरुआत भारत में हुआ था अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में और नियमित जनगणना की शुरुआत हुआ था लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में अठारह सौ इक्यासी में। 2011 के जो जनगणना हुआ था उसमें जनगणना आयुक्त थे सी चंद्रमौली। जाति आधारित जनगणना की शुरुआत कहेगा तो 1931 में हुआ था। उपयोगिता का गणनावाचक सिद्धांत किसने दिया था? उपयोगिता का गणनावाचक सिद्धांत दिए थे अल्फ्रेड मार्शल ने और एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र के पिता कहा जाता है। सात नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कॉफी की कीमत में वृद्धि से चाय के मांग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब कॉफ़ी महंगा हो जाएगा तो उसमें कॉफ़ी आदमी कम खरीदेंगे तो उससे चाय की कीमत क्या होगी? तो चाय की कीमत बढ़ जाएगी। और कैफी कॉफ़ी में जो उत्तेजित पदार्थ होता है वो कैफीन पाया जाता है और चाय में उत्तेजित पदार्थ कहेगा तो ये थीन पाया जाता है। कॉफ़ी प्राप्त होता है बीज से। कॉफ़ी का किससे प्राप्त होता है? तो पौधा के बीज से प्राप्त होता है। आठ नंबर हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक में छोटे किसानों के रूप में किसे परिभाषित किया गया है? तो जिसके पास एक हेक्टेयर से अधिक और दो हेक्टेयर से कम भूमि वाली किसानों को भारतीय भारतों में छोटे किसानों के रूप में परिभाषित किया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक का गठन किया गया था एक अप्रैल 1935 में और इसका राष्ट्रीयकरण कहेगा तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। जब आरबीआई के गठन किया गया था उस समय आरबीआई की पूंजी कहेगा तो पाँच करोड़ थी और आरबीआई के प्रथम गवर्नर कहेगा तो ओसबर्न स्मिथ थे और प्रथम उप गवर्नर कहेगा तो के जी उदेसी हो जाएगा और प्रथम भारतीय गवर्नर कहेगा तो सी डी देशमुख हो जाएंगे और आरबीआई के मुख्यालय कहेगा तो मुंबई है। आगे देखेंगे नौ नंबर हो जाएगा, एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्रमा पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है, इसका कारण बताना है। तो इसका कारण हो जाएगा चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में कम होता है। चंद्र तल पर जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है, चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण जो बल है पृथ्वी की तुलना में कम होता है। इसके चलते अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा पर अधिक छलांग लगा सकते हैं। पहली बार अंतरिक्ष में जाने वाले व्यक्ति कहेगा तो यूरी गागरिन हो जाएंगे, जो कि गए थे उन्नीस सौ इकसठ में और ये रूस के थे। महिला कहेगा तो बोलेन तेरेस्कोवा हो जाएंगी, जो कि ये भी रूस की थी, उन्नीस सौ तिरसठ में गई थी। और भारतीय कहेगा अंतरिक्ष में जाने वाले व्यक्ति हो जाएंगे राकेश शर्मा, और जो कि उन्नीस सौ चौरासी में गए थे। महिला कहेगा तो कल्पना चावला हो जाएंगी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा दस नंबर, सीवी रमन को उनके किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? तो उनके प्रकाश के प्रकीर्णन के खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ तीस में, और ये फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था। एक्स किरण के खोज किए थे रोएंटजन ने। कॉस्मिक किरण के कहेगा खोज किसने किया था? तो विक्टर हेस किए थे। और प्रकाश के गति की खोज किए थे न्यूटन। सीवी रमन को पहली बार, जब पहली बार भारत रत्न की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौवन में, तो पहली बार तीन व्यक्ति को दिया गया था, जिसमें सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सीवी रमन और श्री रामगोपाल चारी को दिया गया था। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, राडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? राडार का उपयोग किया जाता है जहाज और वायुयान आदि को ढूंढना एवं मार्ग निर्देश करने के लिए। राडार का उपयोग किया जाता है जहाज और वायुयान और आदि को ढूंढने एवं जो दिशा निर्देश करने के लिए राडार का उपयोग किया जाता है। सौर विकिरण कहेगा, सौर विकिरण का माप किससे किया जाता है? सौर विकिरण का माप किया जाता है पायरोमीटर से। सौर विकिरण या ऊंचे ताप के माप करते हैं पायरोमीटर से। ग्रहों के गति के कहेगा नियम किसने दिया था? ग्रहों के गति के नियम दिए थे केपलर ने। और भूकंप की तीव्रता मापा जाता है रिएक्टर स्केल से। रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? रेटिना पर बनने वाले प्रतिबिंब होता है वस्तु से छोटा, उल्टा एवं वास्तविक। कहेगा कि आंख के किस भाग को दान किया जाता है? तो आंख के जो कॉर्निया होता है इसे दान किया जाता है। और आंख में जाने वाली जो प्रकाश है उसको नियंत्रित कौन करता है? तो आइरिस और परितारिका। आगे देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पानी की बूंदें किसकी भांति प्रतीत होती है? जो पानी की बूंदें हैं ये अवतल लेंस के भांति प्रतीत होता है। जब निकट दृष्टि दोष हो जाएगा उसमें अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है, और निकट दृष्टि दोष होने पर जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के आगे बनता है। और दूरदृष्टि दोष को उत्तल लेंस से ठीक किया जा सकता है, और दूरदृष्टि दोष होने पर जो प्रतिबिंब बनता है वो और बनता है रेटिना के पीछे, और निकट में बनता है रेटिना के आगे।
आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, मानव शरीर का प्रतिरोध गीला में किसके समतुल्य होता है? जब मानव शरीर के शरीर गीला रहेगा तो उसके प्रतिरोध कितना होगा? तो दस के पावर छः ओम होगा। और जब सूखा रहेगा तो उसका प्रति उसका प्रतिरोध हो जाएगा दस के पावर तीन ओम। गीला रहने पर प्रतिरोध होगा दस के पावर छः ओम और सूखा रहने पर हो जाएगा दस के पावर तीन ओम। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पंद्रह नंबर हो जाएगा, इनमें इनमें किस अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी में होता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं फोटोग्राफी में, और कोहरा के कोहरा में भी फोटोग्राफी करने के लिए ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। एसेटिक अम्ल पाया जाता है सिरका में, और फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है चींटी के डंक में, और नींबू और संतरा में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। सोलह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, सोडियम वेपर लैंप का प्रयोग स्ट्रीट लाइट में किया जाता है क्योंकि इसमें प्रकाश मोनोक्रोमैटिक होता है एवं जल बूंदों द्वारा अलग अलग नहीं होता है। और जो स्ट्रीट लाइट होता है ये गांव घर में जो गली में जो लाइट लगा रहता है उसे स्ट्रीट लाइट कहते हैं। और आँख के लिए जो आरामदायक रोशनी होता है वो पीला रोशनी होता है। और सोडियम कहाँ रखा जाता है? तो ये किरोसिन यानी कि मिट्टी के तेल में रखा जाता है क्योंकि ये वायु के साथ ये अभिक्रिया कर लेता है। आगे देखेंगे सत्रह नंबर हो जाएगा, किस विटामिन को शरीर संचयित नहीं कर सकता है? तो विटामिन सी को शरीर जो है संचयित नहीं कर सकता है। और भविष्य के लिए भविष्य के लिए यकृत में जो विटामिन संचित रहता है वो विटामिन हो जाएगा ए। विटामिन डी को हार्मोन भी कहा जाता है। कहीं कौन से विटामिन हार्मोन के रूप में भी पाया जाता है तो विटामिन डी हो जाएगा। और विटामिन ई की कमी से जनन क्षमता में कमी हो जाता है। विटामिन के खोज किए थे फंक उन्नीस सौ ग्यारह में। निम्न में से कौन युग में गलत है? निम्न में से बोल रहा है कौन सा युग में गलत है? तो पोलियो, ये बंदर से नहीं होता, पोलियो जो होता है वायरस के कारण होता है। और रेबीज होता है कुत्ता काटने से, ये भी वायरस के कारण होता है। प्लेग होता है चूहा के काटने से, और प्लेग को काली मौत भी कहा जाता है। टेपवर्म होता है सुअर के काटने से। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, तो संभवतः वो कौन सा दर्पण होगा? तो ये होगा या तो समतल या उत्तल दर्पण। और अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की जो लंबाई होगी वो आपका आधा होना चाहिए। आगे देखेंगे बीस नंबर हो जाएगा, खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब है कि आपका ईंधन जो है पूरी तरह नहीं जल रहा है। कोई कोई गैस में देखिएगा कि जब गैस ख़त्म हो जाता है तो बर्तन ज़्यादा ही काला हो जाता है, उसमें क्या होगी तो ईंधन जो है अच्छा नहीं जल पा रहा है। और नॉन स्टिक बर्तन पर किसकी परत होती है? नॉन स्टिक बर्तन पर टेफ्लॉन की परत होती है। कहे कि न्यूनतम प्रदूषण करने वाला ईंधन कौन सा है? तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन।
इक्कीस नंबर हो जाएगा, तंतुपास्थि संधि कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है कपाल में। और पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो ये मस्तिष्क में पाई जाती है और ये सबसे छोटी ग्रंथि है जिसका भार होता है जीरो पॉइंट छः ग्राम। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। और जांघ में कौन सी हड्डी पाई जाती है? तो फीमर पाई जाती है और ये सबसे बड़ी हड्डी है। और शरीर के सबसे मजबूत पाया जाता है जबड़े में इनेमल जो होता है ये शरीर के सबसे मजबूत अंग है। आगे देखेंगे बाईस नंबर हो जाएगा, मानव शरीर का कौन सा अंग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है मस्तिष्क। और जब मस्तिष्क में सूजन हो जाता है तो उसे मेनिंजाइटिस रोग भी कहते हैं। और फेफड़ा को प्रभावित करता है टीबी। टीबी जो रोग है फेफड़ा को प्रभावित करता है। और विश्व टीबी दिवस कहेगा तो चौबीस मार्च को मनाया जाता है। और टेलीविज़न जो देखने वाला है विश्व टेलीविज़न दिवस मनाया जाता है इक्कीस नवंबर को। ट्रेडमिल टेस्ट का संबंध कहेगा तो हृदय से हो जाएगा। हृदय के मुख्य कार्य कहेगा तो शरीर के सभी भागों में रक्त पहुंचाना इसका कार्य है। और हृदय के कहेगा भार कितना होता है तो तीन सौ ग्राम। और वृक्क जिसे किडनी कहते हैं इसका भार कहेगा तो एक सौ पचास ग्राम होता है। और वृक्क के क्रियात्मक इकाई कहेगा तो नेफ्रॉन हो जाएगा। मूत्र के कहेगा सर्वाधिक मूत्र कहाँ जमा होता है तो वृक्क में यानी किडनी में होता है। तेईस नंबर हो जाएगा, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सिल्वर ब्रोमाइड है ये कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण के लिए नहीं है। सिल्वर ब्रोमाइड क्या करता है तो ये फोटोग्राफी में प्रयोग किया जाता है। और फोटोग्राफी में फिक्सर के रूप में कहेगा तो सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग किया जाता है। दूधिया मैग्नीशियम से, दूधिया मैग्नीशियम क्या है तो ये प्रति अम्ल है। लिथियम बाइकार्बोनेट क्या है तो ये गठिया के उपचार में प्रयोग किया जाता है लिथियम बाइकार्बोनेट का। और सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग, सिल्वर आयोडाइड से कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग किया जाता है। कृत्रिम वर्षा के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का। और गठिया के उपचार के लिए लिथियम बाइकार्बोनेट का। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, इनमें कौन विद्युत चुम्बकीय तरंग का उदाहरण नहीं है? तो इसमें जो पाराध्वनिक किरणें हैं ये विद्युतीय चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है। बाकी सब हो जाएगा गामा किरण, एक्स किरण, पराबैंगनी किरण, ये सब हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण। गामा किरण के वेधन क्षमता सबसे अधिक होता है। और एक्स किरण के प्रयोग करते हैं डॉक्टर एक्सरा करने के लिए। पराबैंगनी जो किरण है ये सूर्य से निकलता है जिसे ओजोन परत सोख लेती है। पच्चीस नंबर हो जाएगा, समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पाद होते हैं तो ये हो जाएगा फाइटोप्लैंक्टन्स। समुद्र की गहराई मापा जाता है फैदोमीटर से और एक फैदोमीटर बराबर होता है छः फीट और मीटर में कहेगा तो एक पॉइंट आठ मीटर। फीट में होता है छः फीट और मीटर में एक पॉइंट आठ मीटर। मास्टर ऑफ गॉड्स किस ग्रह को कहा जाता है? मास्टर ऑफ, ऑफ गॉड्स हो जाएगा बृहस्पति। सबसे बड़ा और सबसे भारी ग्रह कहेगा तो बृहस्पति। और बृहस्पति अपने अक्ष पर सबसे कम समय में चक्कर लगा लेता है। अपने अक्ष पर सबसे तेज घूमने वाला ग्रह कहेगा तो बृहस्पति हो जाएगा।
सबसे छोटा ग्रह होता है बुध, और बुध पर चुंबकीय क्षेत्र भी उपलब्ध है। वलय वाला ग्रह कहेगा तो शनि हो जाएगा, जिसकी वलय की खोज किए थे गैलीलियो ने, और शनि की वलय की संख्या कहेगा तो सात है। सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह कहेगा तो शनि हो जाएगा, और कहेगा कि वर्तमान में इसकी उपग्रह की संख्या कितना है तो एक सौ पैंतालीस। सबसे गर्म ग्रह कहेगा तो शुक्र हो जाएगा, और शुक्र पर सल्फ्यूरिक अम्ल भी उपलब्ध है। सबसे कम घनत्व शनि का है और सबसे अधिक घनत्व कहेगा तो पृथ्वी का हो जाएगा। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह शनि और सबसे अधिक घनत्व वाला ग्रह कहेगा तो पृथ्वी। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, मंदाकिनी एवं अलकनंदा के संगम पर स्थित नगर कौन सा है? तो मंदाकिनी एवं अलकनंदा पर स्थित है रुद्रप्रयाग। इसका ट्रिक हो जाएगा अमरुद्र, अ से हो जाएगा अलकनंदा, म से हो जाएगा मंदाकिनी और रू से हो जाएगा रुद्रप्रयाग में मिलता है। अलकनंदा और धौली गंगा कहाँ मिलता है? तो विष्णु प्रयाग में। समय याद करने के लिए आप देख लीजिए कि समय जो अलकनंदा है कॉमन है, बाकी एक नया जुड़ा हुआ है। अलकनंदा और धौली गंगा मिलकर कहाँ मिलता है? तो ये विष्णु प्रयाग मिलता है। और वही अलकनंदा और पिंडार नदी कहाँ मिलती है? तो कर्णप्रयाग में। अलकनंदा और भागीरथी कहेगा तो देवप्रयाग में। इसका ट्रिक हो जाएगा अभादेव, अ से हो जाएगा अलकनंदा, भा से हो जाएगा भागीरथी और देव से हो जाएगा देवप्रयाग में। अलकनंदा एवं मंदाकिनी मिलती है रुद्रप्रयाग में, अलकनंदा और धौली गंगा मिलती है विष्णु प्रयाग में, अलकनंदा और पिंडार मिलता है कर्णप्रयाग में, और अलकनंदा और भागीरथी मिलती है देवप्रयाग में। अट्ठाईस नंबर है, भारत में सर्वाधिक भूभाग में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो भारत में सर्वाधिक जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है और ये सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी भी है। और सर्वा कहेगा कि जलोढ़ मिट्टी में सबसे अधिक क्या होता है? तो सबसे अधिक इसमें पोटास होता है और कार्बनिक पदार्थ की मात्रा सबसे अधिक होती है जलोढ़ मिट्टी में। नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं। और भारत में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है बाईस प्रतिशत, बाईस प्रतिशत क्षेत्रफल पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। लेटराइट मिट्टी में चाय और काजू सर्वाधिक मात्रा में होता है और वर्षा काल में ये उपजाऊ मिट्टी बन जाती है। और लाल मिट्टी को बंजर मिट्टी कहते हैं क्योंकि ये अम्लीय होता है और इसमें सिलिका और आयरन अधिक होता है। और लेटराइट मिट्टी में भी सिलिका और आयरन अधिक होता है। लाल मिट्टी का रंग जो है लाल कहेगा किसके कारण होता है? तो लौह ऑक्साइड के कारण लाल मिट्टी का रंग जो है लाल होता है। और लाल मिट्टी या लेटराइट मिट्टी में किसकी कमी होती है? तो नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होती है। आगे देखेंगे उनतीस नंबर हो जाएगा, इनमें कौन सा प्लेट एशिया का प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच स्थित है? जो फिलीपीन प्लेट है एशिया एवं प्रशांत महासागर के बीच में स्थित है। एशिया महाद्वीप को मानव के घर कहा जाता है और प्रशांत महासागर जो है ये सबसे बड़ा महासागर है और सबसे गहरा महासागर भी कहेगा तो प्रशांत महासागर हो जाएगा। और महासागर की संख्या कहेगा कितनी है? तो पाँच है।
आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, देवताओं का प्रिय धर्म विजय को ही श्रेष्ठ विजय समझता है, यह किस शासक के शिलालेख में वर्णित है? देवताओं का प्रिय धर्म विजय को ही श्रेष्ठ विजय समझता है, यह किस शासक के शिलालेख में वर्णित है? तो ये अशोक के तेरहवें मुख्य शिलालेख में कहा गया है। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति का कहेगा कि लेखक कौन है? जो समुद्रगुप्त के अभिलेख है प्रयाग में, वो प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कहेगा कौन है? तो हरिसेन हो जाएंगे। और समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख में किस मुगल शासक का उल्लेख मिलता है? तो जहांगीर का। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख कहेगा तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये गिरनार पर्वत पर स्थित है और ये पहला संस्कृत भाषा का अभिलेख था। रानी के अभिलेख का संबंध कहेगा तो ये समुद्रगुप्त के जो प्रयाग प्रशस्ति है इसी को ही रानी का अभिलेख भी कहा जाता है और ये कवारुकी द्वारा ये दान दिए जाने वाला अभिलेख है। आगे देखेंगे कवारुकी जो है ये रानी थी जो कि उन्होंने दान में दी थी। आगे देखेंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 1912 में एक उर्दू साप्ताहिक पत्रिका जो था अल हिलाल शुरू किए थे। सरकार द्वारा उस पर प्रतिबंध लगाने के बाद अल बिलाग की स्थापना उन्होंने कब की? तो उन्होंने अल बिलाग की स्थापना 1915 ईस्वी में की। मौलाना अबुल कलाम पहले 1912 में एक उर्दू साप्ताहिक पत्रिका जो था अल हिलाल शुरू किए थे और सरकार द्वारा उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। उसके बाद उन्होंने अल बिलाग की स्थापना की 1915 में। जो कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे वो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो कि 1923 में बने थे और कांग्रेस के सर्वाधिक समय तक अध्यक्ष बनने वाले मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही हो जाएंगे, जो कि 1940 से 46 तक थे। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था 1914 में और 1918 तक चला था। बाल गंगाधर तिलक एवं एनी बेसेंट मिलकर होम रूल लीग की स्थापना किए थे 1916 में। गदर पार्टी की स्थापना किया गया था 1913 में और ये किया गया था लाला हरदयाल द्वारा। कहाँ पे? तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में। The causes of the India revolt निम्नलिखित में से किसकी एक पुस्तक थी? The causes of the Indian revolt निम्नलिखित में से किसकी एक पुस्तक थी? तो इसके लेखक हो जाएंगे सैयद अहमद खान। जो अशफाक उल्ला खान थे ये फांसी पर चढ़ने वाले प्रथम मुसलमान थे और इनका संबंध कहेगा, इनका संबंध हो जाएगा जो काकोरी ट्रेन डकैती है उससे। अब उसका नाम बदल कर कर दिया गया है Kakori train action plan. Mohammad Ali Jinnah ये पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर बने थे। और कहेगा कि शौकत अली का संबंध किससे है? तो खिलाफत आंदोलन से है, जो कि 1919 में हुआ था।
तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि है और उसका स्थान केवल पैगंबर के पश्चात है, यह किस सल्तनतकालीन शासक ने कहा था? तो ये कहे थे बलबन ने। और चालीसा दल के शुरुआत किए थे इल्तुतमिश ने, और उसी चालीसा दल को समाप्त किसने करवाया था? तो बलबन करवाए थे। और बलबन ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। और सांकेतिक मुद्रा कहेगा किसने चलाया था? सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत किए थे मोहम्मद बिन तुगलक ने। और अलाउद्दीन खिलजी जो थे ये सेना के नगद वेतन देने की प्रारंभ किए थे और बाजार नियंत्रण की शुरुआत भी अलाउद्दीन खिलजी किए थे। आगे देखेंगे, रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी और किस नगर को उसकी किस नगर को उसकी धार्मिक राजधानी कहा जाता था? तो अमृतसर को उनकी धार्मिक राजधानी कहा जाता था। और अमृतसर के संधि कहेगा कि कब हुआ था? अमृतसर के संधि हुआ था 1809 में। किसके बीच हुआ था? राणा रणजीत सिंह के बीच और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच। रणजीत सिंह और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुआ था। रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कहेगा तो खड़ग सिंह थे। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, आधुनिक युग में पहली बार ब्राह्मणी और खरोष्ठी लिपियों को पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? तो ये पढ़े थे जेम्स प्रिंसेप, और कब? था अठारह सौ सैंतीस में। और वही एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कहेगा किसने किया था? तो सर विलियम जोन्स किए थे सत्रह सौ चौरासी में। निम्नलिखित में से वह आयोग कौन सा है जिसमें सबसे पहले भारत में प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान दिया? तो ये पहला कहेगा आयोग कौन सा है? तो ये हो जाएगा चार्ल्स बोर्ड आयोग, और ये लाया गया था अठारह सौ चौवन में। मैकाल आयोग द्वारा यानी कि लॉर्ड मैकाल द्वारा पहली बार अंग्रेजी शिक्षा का गठन किया गया था अठारह सौ पैंतीस में। हंटर आयोग का गठन हुआ था अठारह सौ बयासी में। मैकाल आयोग, हंटर आयोग और चार्ल्स बोर्ड आयोग ये सबका संबंध कहेगा तो शिक्षा से हो जाएगा। आगे देख लेंगे सैंतीस नंबर हो जाएगा, उन्नीसवीं शताब्दी में सबसे पहले शुरू किए जाने वाला सुधार आंदोलन निम्नलिखित में से कौन सा था? तो पहले शुरू किया गया था यह ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज की स्थापना हुआ था 1828 में। कहा किसने किया था? तो राजा राम मोहन राय किए थे, और कहाँ पे? तो कलकत्ता में। रामकृष्ण मिशन की शुरुआत किए थे स्वामी विवेकानंद अठारह सौ संतानवे में। वही रामकृष्ण मठ कहेगा तो इसकी स्थापना हुआ था अठारह सौ अंठानवे में। रामकृष्ण मिशन की शुरुआत अठारह सौ संतानवे और रामकृष्ण मठ के कहेगा तो अठारह सौ अंठानवे में स्वामी विवेकानंद किए थे। आर्य समाज और प्रार्थना समाज ये दोनों का गठन किया गया था मुंबई में। आर्य समाज के गठन किए थे 1875 में दयानंद सरस्वती ने, और प्रार्थना समाज के गठन किए थे आत्माराम पांडुरंग अठारह सौ सड़सठ में।
औपनिवेशक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? तो शारदा सदन स्कूल जो था इसकी स्थापना की थी पंडित रामाबाई ने। और कब? तो अठारह सौ नवासी में। सरोजिनी नायडू के पुस्तक के नाम हो जाएगा the golden threshold. और ये राज्यपाल बनने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। दयानंद सरस्वती का जन्म हुआ था 1824 में, कहाँ पे? तो गुजरात में। और इन्होंने इनके पद कहेगा इनकी पुस्तक के नाम तो सत्यार्थ प्रकाश हो जाएगा। आगे देख लेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, अकबर के किस समकालीन शासक ने दिल्ली, आगरा और संभल पर अधिकार कर विक्रमादित्य की उपाधि ली? तो ये हो जाएंगे हेमू। हेमू का संबंध हो जाएगा पानी पानीपत के दूसरा युद्ध से। पानीपत के जो दूसरा युद्ध था पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, अकबर और हेमू के बीच हुआ था। राजा मानसिंह कौन थे? तो ये अकबर के सेनापति थे। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में किस भारतीय गरमपंथी ने कहा था कि कांग्रेस लॉर्ड डफरन के लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है? तो ये कहे थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल ये तीनों जो थे गरम दल के नेता थे। बाल गंगाधर तिलक ने महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव की शुरुआत किए थे। अरविंद घोष को अलीपुर जो बम कांड हुआ था इसमें अरविंद घोष को कहेगा किसने बचाव किया था? तो चितरंजन दास बचाव किए थे। लाला लाजपत राय को उपनाम कहेगा तो पंजाब केसरी हो जाएगा। आगे देखेंगे इकतालीस नंबर, पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा सजा पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये हो जाएंगे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और इनको इनका कहेगा उपनाम तो राष्ट्रगुरु इनका उपनाम है। बाल गंगाधर तिलक के पहली बार कहेगा जेल कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ छः में, छः साल के लिए हुआ था उन्नीस सौ छः में। और इनको कहाँ रखा गया था? इनको रखा गया था म्यांमार के मांडले जेल में। आगे देखेंगे बयालीस नंबर हो जाएगा। बयालीस नंबर में दिया गया है निम्नलिखित बंगाल में हुए घटनाओं को क्रमवार सजाएं। जो सिराजुद्दौला कहेगा कि नवाब कब बना था? तो ये बना था अप्रैल सत्रह सौ छप्पन में। अलीनगर की संधि कब हुआ था? तो नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। ब्लैक होल की घटना कब हुआ था? तो ये बीस जून सत्रह सौ छप्पन में हुआ था। इसमें सिराजुद्दौला ने एक सौ छियालीस अंग्रेज को एक काल कोठरी में बंद कर दिया था, जिसमें एक सौ तेईस की मृत्यु हो गई थी। प्लासी की युद्ध कहेगा कब हुआ था? तो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन के हुआ था। तो इसमें पहले हो जाएगा एक जो कि अप्रैल सत्रह सौ छप्पन है, उसके बाद हो जाएगा तीन जो कि बीस जून सत्रह सौ छप्पन है, उसके बाद हो जाएगा अलीनगर की संधि जो कि नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन के हुआ था, उसके बाद हो जाएगा प्लासी की युद्ध जो कि तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। आगे देखेंगे तैंतालीस नंबर है, ऋग्वेद में सर्वाधिक चर्चा किस जानवर का मिलता है? तो ऋग्वेद में सर्वाधिक घोड़ा की चर्चा मिलता है। और ऋग्वेद में अघन्य किसको कहा गया है? तो गाय को कहा गया है। ऋषभ देव का, ये ऋषभ देव कौन थे? तो ये जैन धर्म के संस्थापक थे और इनका प्रतीक चिन्ह कहेगा तो वृषभ यानी कि बैल हो जाएगा। और जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कहेगा तो महावीर हो जाएंगे और महावीर के प्रतीक चिन्ह कहेगा तो सिंह है। और जैन धर्म के दूसरा कहेगा तीर्थकर कौन थे? तो अजितनाथ थे और इनका प्रतीक चिन्ह था हाथी। पहली बार गोत्र शब्द का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। महावीर स्वामी ने जैन धर्म के पूर्व के चार व्रतों में किस एक व्रत को जोड़ा था? तो ये ब्रह्मचर्य को, ब्रह्मचार जो है ये महावीर स्वामी जोड़े थे चार व्रतों में। महावीर स्वामी के कहेगा जन्म कब हुआ था? तो महावीर स्वामी के जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व में, कहाँ पे? तो वैशाली बिहार में हुआ था। और इनका मृत्यु कहाँ कहे कब हुआ था? तो मृत्यु हुआ था पावापुरी में। मृत्यु हुआ था पावापुरी में और जन्म हुआ था वैशाली बिहार में। और कहेगा महावीर स्वामी जो थे प्रथम उप-, प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे? तो महावीर स्वामी प्रथम उपदेश ही दिए थे राजगीर में। और इनकी भाषा कौन क्या थी? तो प्राकृत भाषा में दिए थे। महावीर स्वामी के जन्म हुआ था वैशाली बिहार में 540 ईसा पूर्व में। इनका मृत्यु हुआ था पावापुरी में और प्रथम उपदेश दिए थे राजगीर में प्राकृत भाषा में। आगे देखेंगे 45 नंबर हो जाएगा, पाली ग्रंथों के अनुसार गौतम बुद्ध के काल में गांव के कितने भेद बताए गए हैं? तो गांव के तीन भेद बताए गए हैं। गौतम बुद्ध के जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी नेपाल में और इनका मृत्यु हुआ था कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में और मृत्यु हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। और इन्होंने प्रथम उपदेश दिए थे सारनाथ में और कौन भाषा कहेगा तो पाली भाषा में। उत्तर वैदिक काल में किन दो कबीलों के एक होने से कुरु कबीला बना? तो ये भरत और जो पुरु कबीला था उत्तर वैदिक काल में ये दो कबीलों मिलकर एक कबीला बना। वैदिक कहेगा उत्तर वैदिक काल के कार्यकाल कितना था? तो एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक था। ऋग वैदिक या पूर्व वैदिक के काल कहेगा कार्यकाल कितना था? तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व तक था। आर्य, आर्य के संबंध कहेगा किस, किस काल से था? तो उत्तर वैदिक काल से संबंधित हो जाएंगे आर्य और इनकी भाषा कहेगा तो संस्कृत थी। आगे देखेंगे सैंतालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित कलाक्रम घटनाओं को सही क्रम में सजाइए, तो ये हो जाएगा। देखते हैं नमक सत्याग्रह कब हुआ था? नमक सत्याग्रह हुआ था बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को। लखनऊ समझौता हुआ था उन्नीस सौ सोलह को। लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस को, जिसमें अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। और मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छह में। और बारदोली सत्याग्रह कहेगा तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था। और इसमें हो जाएगा पहले दो मुस्लिम लीग की स्थापना, उसके बाद तीन हो जाएगा लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह, उसके बाद चार हो जाएगा बारदोली सत्याग्रह उन्नीस सौ अट्ठाईस में, उसके बाद एक हो जाएगा नमक सत्याग्रह बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में। आगे देखेंगे अड़तालीस नंबर हो जाएगा, जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? जंतर मंतर के निर्माण करवाए थे सवाई जयसिंह। और कहाँ कहाँ करवाए थे? जयपुर में, दिल्ली में, उज्जैन में, मथुरा में और वाराणसी में। और जंतर मंतर कहेगा कौन सी जंतर मंतर यूनेस्को में शामिल हुआ है? तो ये जो जयपुर है ये यूनेस्को में शामिल होने वाला पहला है। शाहजहांनामा के लेखक कहेगा कौन है? तो इनायत खां हो जाएंगे शाहजहांनामा के लेखक। अकबरनामा कहेगा तो अबुल फजल हो जाएंगे। न्याय के जंजीर स्थापित करने वाला मुगल शासक कहेगा तो जहांगीर हो जाएंगे। आगे देखेंगे उनचास नंबर हो जाएगा, अकबर द्वारा स्थापित अनुवाद विभाग में सबसे पहले किन पुस्तकों का अनुवाद किया गया? तो ये हो जाएगा सिंहसन बतीसी, अथर्ववेद और बाइबल। महाभारत क्या है? तो महाभारत और रामायण का भी जो अनुवाद हुआ था और ये किए थे बदूनी अकबर के ही काल में। महाभारत कहेगा तो ये सबसे विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। महाभारत विश्व के सबसे बड़ा महाकाव्य हो जाएगा और रामायण सबसे पुराना महाकाव्य हो जाएगा। पंचतंत्र के जो अनुवाद हुआ था तो अनवर एस इसका नाम था, अनुवाद करने के बाद अनवर ए सुहेली। सबसे पुराना स्मृति कहेगा तो सबसे पुराना स्मृति हो जाएगा मनुस्मृति। आगे देखेंगे, आगे पचास नंबर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन, पालों के समय में बौद्ध धर्म के किस शाखा का विशेष विकास हुआ? तो ये ब्रजयान का। पालों के समय में बौद्ध धर्म के किस शाखा का विशेष विकास हुआ था? ब्रजयान का। पाल वंश के संस्थापक गोपाल थे और पाल वंश के राजधानी कहेगा तो मुंगेर बिहार हो जाएगा। कहेगा कि बौद्ध धर्म कब हीनयान और महायान में बट गया? तो ये जो बौद्ध संगीति, चौथी बौद्ध संगीति हुआ था कनिष्क के कार्यकाल में, उसमें बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में बट गया। और महायान के प्रवर्तक कौन थे? तो ये कनिष्क थे। कनिष्क को दूसरा अशोक भी कहा जाता है। कुछ वन लाइन ईयर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देख लेते हैं। नीला ग्रह के रूप में जाना जाता है तो ये पृथ्वी को। सबसे अधिक घनत्व कहेगा तो पृथ्वी को होता है, कम कहेगा तो शनि का। पृथ्वी के सबसे निकट तारा कहेगा तो सूर्य हो जाएगा। रात्रि में दिखाई देने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा कहेगा तो साइरस हो जाएगा। और सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कहेगा तो ये हो जाएगा सेरेस। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह सेरेस। और रात्रि में दिखाई देने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा साइरस। लिबनेटिज पर्वत कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चंद्रमा पर। जीवाश्म ग्रह के रूप में जाना जाता है चंद्रमा को। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? सत्तावन से उनसठ प्रतिशत। चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का कितना है? तो एक बटे इक्यासी है। आगे देख लेंगे, जब चंद्रमा पृथ्वी के निकट होता है तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? तो सुपर मून कहते हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी के निकट होगा उस स्थिति को सुपर मून कहते हैं। एक माह में दो पूर्णिमा हो तो दूसरी पूर्णिमा को क्या कहते हैं? तो ब्लू मून कहते हैं। बौने ग्रह के उदाहरण हो जाएगा यम, सेरस और चेरौन। क्षुद्र ग्रह दिखाई देता है मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कहेगा तो सेरेस हो जाएगा। पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? उस स्थिति को अपसौर कहते हैं और यह होता है चार जुलाई को। आगे देखेंगे, पृथ्वी जब सूर्य के न्यूनतम दूरी पर होती है तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? तो उपसौर कहते हैं। और पृथ्वी सूर्य से न्यूनतम दूरी पर होता है तीन जनवरी को। पृथ्वी पर अक्षांशों की कुल संख्या कहेगा तो एक सौ इक्यासी है और पृथ्वी पर देशांतर की कुल कहेगा संख्या कितनी है तो तीन सौ साठ हो जाएगा। किस तिथि को पृथ्वी पर दिन एवं रात बराबर होता है? इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को। जब सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य चंद्रमा आता है तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? तो ये सूर्य ग्रहण होता है उस स्थिति में और ये होता है अमावस के दिन। आगे देखेंगे, जब सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आ जाता है तो उस स्थिति को क्या होता है? तो उस स्थिति को चंद्र ग्रहण होता है और ये पूर्णिमा के दिन होता है। संपूर्ण विश्व को कितने जोन में बांटा गया है? चौबीस जोन में। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहा जाता है? तो जो 180 डिग्री देशांतर है उसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। और कहेगा इसके समानांतर कौन सी सागर है? तो बेरिंग सागर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो इक्कीस जून के। और सबसे छोटा दिन कहेगा तो बाईस दिसंबर को। और दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है बाईस दिसंबर को और सबसे छोटा कहेगा तो इक्कीस जून के। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों द्वारा कराया गया था? तो जो महाबलीपुरम के रथ मंदिर है उसका निर्माण करवाया गया था पल्लव वंश के द्वारा। और पल्लव वंश के संस्थापक कहेगा तो सिंह विष्णु हो जाएंगे। पल्लव वंश के राजधानी कहेगा तो कांचीपुरम हो जाएगा। वही चालुक्य वंश के कहेगा संस्थापक कौन थे? चालुक्य वंश के संस्थापक हो जाएंगे पुलकेशिन प्रथम। और चालुक्य वंश के राजधानी कहेगा तो बादामी थी, जिसे वातापी भी बोलते हैं। खजुराहो के जो मंदिर है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, ये बनाया गया था चंदेल शासकों द्वारा। और चंदेल वंश के संस्थापक हो जाएंगे ननहुक। चंदेल वंश का राजधानी कहेगा तो खजुराहो हो जाएगा। और वही चोल चोलों द्वारा क्या किया गया था? तो जो चोल वंश था ये अस्थायी सेना रखने वाली पहली वंश था और नौ सेना रखने वाली ये पहली वंश हो जाएगा। चोल वंश के संस्थापक कहेगा तो विजयालय हो जाएंगे और चोल वंश के राजधानी आपसे कहेगा तो तंजौर हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कुषाण शासक कनिष्क बौद्ध धर्म के किस शाखा का अनुयायी था? तो ये अनुयायी थे महायान शाखा के। जो बौद्ध धर्म की शाखा था हीनयान और महायान, ये कब बट गया? तो ये बट गया था जो बौद्ध धर्म के चौथी संगीति हुआ था, जो कि जम्मू कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, इसमें हीनयान और महायान बट गया था। और कनिष्क के किसके किसके अनुयायी थे? तो महायान के। और जो चौथा बौद्ध संगीति हुआ था ये कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। और शक संवत के कहेगा स्थापना किसने किया था? तो अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क ने ही शक संवत की स्थापना किए थे। कहेगा कि दूसरा अशोक किसे कहते हैं? तो दूसरा अशोक कहते हैं कनिष्क को। और पालों के समय सबसे अधिक विकास किस शाखा का हुआ? पालों के समय सबसे अधिक विकास हुआ था वज्रयान शाखा का। आगे देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। नवीनतम खोजे के अनुसार, नवीनतम खोज के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो भारत में स्थित सबसे बड़ा नगर हो जाएगा राखीगढ़ी, जो कि हरियाणा राज्य में स्थित है। और कहेगा किसने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा? तो ये कहे थे पिगट ने। धौलवीरा कहाँ स्थित है? धौलवीरा हड़प्पा स्थल स्थित है गुजरात में, और यहाँ से जल प्रबंधन की खोज की गई थी। यहाँ से जल प्रबंधन की साक्ष्य प्राप्त हुआ है। और कहेगा कि हड़प्पा की कौन सी स्थल तीन भागों में, हड़प्पा का कौन सा स्थल है जो कि तीन भागों में विभक्त था? तो ये भी हो जाएगा धौलवीरा। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहते हैं और यहाँ से कांसे की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुआ है और ये स्थित है पाकिस्तान में। पुस्तक the spirit of इस्लाम के लेखक कौन है? The spirit of इस्लाम के लेखक कहेगा तो सैयद अमीर अली हो जाएंगे। लियाकत अली कौन थे? तो लियाकत अली खान ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बनने वाले प्रथम व्यक्ति थे। और मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर बने थे। The causes of Indian revolt पुस्तक के लेखक कहेगा तो सर सर अहमद खान हो जाएंगे, सर सैयद अहमद खान हो जाएंगे। The causes of Indian revolt पुस्तक के लेखक कहेगा तो सर सैयद अहमद खान हो जाएंगे। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? यहाँ आप देखिए, ध्यान से देखिएगा, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन का चुनाव लड़ने वाले प्रथम भारतीय कहेगा तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, लेकिन इन्होंने जीत नहीं पाई थी। और कौन जीते थे? तो दादा भाई नौरोजी जीते थे। प्रथम ब्रिटिश ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले भारतीय थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, लेकिन इन्होंने हार गए थे। और जीतने वाले कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी हो जाएंगे। व्योमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष भी थे, जो कि अठारह सौ पचासी में मुंबई में हुआ था। भारतीय सेवक समाज की स्थापना किए थे गोपाल कृष्ण गोखले उन्नीस सौ पाँच में, और ये महात्मा गांधी के गुरु भी थे। The economic history of India पुस्तक के लेखक कहेगा तो रमेश चंद्र दत्त हो जाएंगे। The economic history of India कहेगा, इस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे रमेश चंद्र दत्त। आगे देखेंगे छः नंबर हो जाएगा, त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? जो त्रिपुरी संकट हुआ था उसके बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो उसके बाद राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस के अध्यक्ष चुना गया था। कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में, और त्रिपुरी कहाँ है? तो ये मध्य प्रदेश में है। और त्रिपुरी में जो त्रिपुरी जो कांग्रेस का चुनाव हुआ था, इसमें सुभाष चंद्र बोस ने कहा किसे हराया था? तो पटाभी सीतारामैया को, पटाभी सीतारामैया को हराए थे सुभाष चंद्र बोस, और इन्होंने त्याग पत्र दिए थे। उसके बाद कांग्रेस के अध्यक्ष कहेगा कौन बने थे? तो राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। सबसे अधिक दिन तक कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले हो जाएंगे अबुल कलाम आज़ाद, जो कि 1940 से 46 तक बने थे। और हरिपुरा अधिवेशन के कहेगा अध्यक्ष कौन था? तो जवाहरलाल नेहरू हरिपुरा अधिवेशन के अध्यक्ष थे, जो कि 1938 में हुआ था, और हरिपुरा गुजरात में स्थित है। कांग्रेस के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे सरदार पटेल 1931 में, और इसी अधिवेशन में मौलिक अधिकार की मांग की गई थी। सबसे युवा अध्यक्ष भी कहेगा कांग्रेस के तो अबुल कलाम आज़ाद हो जाएंगे, जो कि 1923 में ही बने थे। आगे देखेंगे 7 नंबर हो जाएगा, स्वतंत्रता आंदोलन में लीडर समाचार पत्र निम्नलिखित में से किसने शुरू किया था? तो लीडर समाचार पत्र शुरू किए थे मदन मोहन मालवीय ने। बॉम्बे क्रॉनिकल पत्रिका के संपादक कहेगा कौन थे? तो फिरोज शाह मेहता हो जाएंगे। कॉमन बिल और न्यू इंडिया पत्रिका के संपादक एनी बेसेंट थी। बाल गंगाधर तिलक की दो पत्रिका थी, एक मराठा हो जाएगा और एक केसरी हो जाएगा। जो मराठा पत्रिका था इसका प्रकाशन अंग्रेजी में होता था और केसरी पत्रिका का प्रकाशन मराठा भाषा में होता था। आगे देखेंगे 8 नंबर हो जाएगा, नगर और उनके संस्थापक के नाम से सही जोड़ा का मिलान करें। तो मुंबई के संस्थापक कहेगा तो ओनाल्ड ऑक्जियर हो जाएंगे, ओनाल्ड ऑक्जियर। और मुंबई का पहले नाम बम्बई था और बम्बई से नाम बदलकर मुंबई कब किया गया था? उन्नीस सौ पंचानवे में। कोलकाता नगर के संस्थापक कहेगा तो जॉब चौनक हो जाएंगे सोलह सौ नब्बे में। और चेन्नई यानी कि मद्रास का संस्थापक कौन थे? तो फ्रांसिस डी, फ्रांसीसी डे थे। वही कहेगा कि मद्रास से नाम बदलकर चेन्नई कब कर दिया गया था? उन्नीस सौ छियानवे में। और बम्बई से नाम बदलकर मुंबई किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में। आगे देखेंगे 9 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, महात्मा गांधी को टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर कब नामित किया था? तो ये नामित किया था 1930 में। और कांग्रेस ने 1930 में ही न लगान न टैक्स देने का अभियान शुरू किया था। व्यक्तिगत आंदोलन की शुरुआत हुआ था 1940 में और व्यक्तिगत आंदोलन में पहला व्यक्ति चुना गया था विनोबा भावे को और दूसरा व्यक्ति कहेगा तो जवाहरलाल नेहरू को चुना गया था। और कौन चुने थे? तो महात्मा गांधी चुने थे। और व्यक्तिगत जो आंदोलन था ये शुरू हुआ था मुंबई के पवनार से। उन्नीस सौ प-, उन्नीस सौ पैंतालीस में यू एन ओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किया गया था 24 अक्टूबर 1945 में और इसका मुख्यालय कहेगा तो न्यूयॉर्क हो जाएगा। आर बी आई के गठन हुआ था 1 अप्रैल 1935 में और इसका मुख्यालय कहेगा तो मुंबई हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा दस नंबर, जब महात्मा गांधी की हत्या हुई तब किसने कहा था कि कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला कोई आदमी कभी इस धरती पर चला था? तो ये बोले थे अल्बर्ट आइंस्टीन ने। क्या कहे तो आपसे पढ़ते हैं, जब महात्मा गांधी की हत्या हुई तब किसने कहा था कि कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला कोई आदमी कभी इस धरती पर चला था? तो ये बोले थे अल्बर्ट आइंस्टीन ने। लियो टॉलस्टॉय से महात्मा गांधी सर्वाधिक प्रभावित थे और लियो टॉलस्टॉय के पुस्तक के नाम कहेगा तो वार एंड पीस पुस्तक के लेखक कहेगा तो लियो टॉलस्टॉय हो जाएंगे। खान अब्दुल गफ्फार खान ये प्रथम व्यक्ति थे, विदेशी नागरिक थे जिन्हें भारत रत्न दिया गया था और ये पाकिस्तान के थे। और इनको भारत रत्न कब दिया गया था? उन्नीस सौ सतासी में। भारत रत्न की शुरुआत कहेगा तो उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर हो जाएगा, किसी राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है? तो किसी राज्य के पंचायत के निर्वाचन की तिथि की घोषणा करता है राज्य निर्वाचन आयोग। और भारत का निर्वाचन आयोग के गठन हुआ था 25 जनवरी 1950 में और प्रथम निर्वाचन आयुक्त कहेगा तो सुकुमार सेन थे। पंचायती राज के गठन अनुच्छेद 40 के तहत किया जाता है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में कहा गया है कि मंत्रिपरिषद और राज्यपाल के बीच के कड़ी होते हैं मुख्यमंत्री। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में क्या है तो राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच के कड़ी कौन होंगे तो मुख्यमंत्री होंगे। आगे देखेंगे राज्यपाल क्या करता है तो किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने के लिए राष्ट्रपति को आदेश देता है, यानी कि बोलता है। बारह नंबर हो जाएगा, रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि ब्रिटिश सरकार ने कब दी जिसे उन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस में वापस कर दिया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की उपाधि दी थी उन्नीस सौ पंद्रह में। और महात्मा गांधी को कैसर हिंद की उपाधि दिए थे ब्रिटिश सरकार उन्नीस सौ पंद्रह में ही। इन दोनों ने महात्मा गांधी कैसर हिंद की उपाधि और रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि लौटा दिए थे जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके कारण, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था तेरह अप्रैल को। चंपारण आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में और वहाँ पे महात्मा गांधी का आमंत्रण किसने किया था तो ये किए थे राजकुमार शुक्ल, जो कि मुरली भोरवा गांव के थे। उन्नीस सौ चौदह में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुआ था जो कि उन्नीस सौ अठारह तक चलो था, उन्नीस सौ अठारह तक चला था और प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति किया गया था वर्साय के संधि द्वारा, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। उन्नीस सौ सोलह में महात्मा गांधी पहला जन भाषण दिए थे, कहाँ पे? तो बनारस में। तेरह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, मुस्लिम लीग का अगस्त प्रस्ताव के संबंध में क्या रुख नहीं है? तो मुस्लिम लीग के जो अगस्त प्रस्ताव था उसके संबंध में डोमिनियन स्टेट का दर्जा मांगा गया है, ये सही नहीं है। बाकी देखते हैं, अल्पसंख्यक संबंधी आश्वासन का स्वागत किया गया, ये सही है। पाकिस्तान की मांग नहीं माने जाने पर अस्वीकार कर दिया गया, ये भी सही है। भारत के विभाजन को, भारत के विभाजन को समस्या का अस्थायी हल माना गया, ये भी सही है। मुस्लिम लीग ने अगस्त प्रस्ताव कब लाया था? तो 1940 में। कहाँ? तो मुंबई में। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा। वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में किस स्थान पर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का कर दिया गया? तो ये किया गया था दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में। और वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में किस स्थान पर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन किया गया? तो ये किया गया था दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में। इसमें केवल क्या जोड़ा गया था? तो सोशलिस्ट जोड़ा गया था। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के गठन किया गया था 1924 में और इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन किया गया था 1928 में। और 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के गठन कहाँ पर किया गया था? कानपुर में। किसके द्वारा? राम प्रसाद बिस्मिल और सचिदानंद सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा। 13 अप्रैल 1919 में क्या हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ सतासी के बाद, वर्ष उन्नीस सौ सतासी के बाद लॉर्ड डफरिन ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को क्या कहकर संबोधित किया था? तो ये बोले थे राष्ट्रद्रोहियों की संस्था, राष्ट्रद्रोहियों की संस्था की उपाधि दी थी। कौन था? लॉर्ड डफरिन। जब कांग्रेस का गठन हुआ था तो उस, उस समय शासनकाल किसका था? तो लॉर्ड डफरिन का शासनकाल था। कांग्रेस के गठन हुआ था अठारह सौ पचासी में और किसने किया था? एओ ह्यूम किए थे। आगे देखेंगे सोलह नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस आयोग या समिति का संबंध ब्रिटिश भारत में अकाल से नहीं है? तो ये हो जाएगा हॉलैंड समिति, जिसका गठन किया गया था 1916 में और इसका संबंध कहेगा तो भारत, पाकिस्तान, म्यांमार और बांग्लादेश के आर्थिक विकास से था। बाकी देखते हैं स्मिथ समिति, जिसका गठन किया गया था अठारह सौ बासठ, अठारह सौ इकसठ बासठ में, और लायल आयोग, इसका गठन हुआ था अठारह सौ संतानवे में, और स्ट्रेची आयोग जिसका गठन किया गया था अठारह सौ अठहत्तर में। इस तीनों का संबंध कहेगा तो भारत में अकाल से है। आगे देखेंगे सत्रह नंबर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के बाद शासन में हुए बदलाव के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। तो इसमें असत्य है कि भारत सचिव की सहायता हेतु भारत में एक परिषद गठन की गई थी। ये परिषद का गठन नहीं किया गया था भारत की सहायता के लिए।
बाकी देखते हैं, भारत का शासन ब्रिटिश सरकार के हाथ में आया, ये सही है। और भारत सचिव पद के सृजन हुआ, ये भी सही है। और गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा, ये भी सही है। जो अठारह सौ सत्तावन का कहेगा विद्रोह हुआ था उसका प्रतीक चिन्ह क्या था? तो कमल और चपाती। और ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह कब शुरू किया गया था? दस मई, दस मई को शुरू हुआ है। कहाँ पे? तो मेरठ से। अठारह सौ सत्तावन में ही विद्रोह में ही मंगल पांडे को फांसी दिया गया था आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जनता को राजनीतिक संघर्ष के लिए तैयार करने हेतु देश भ्रमण के दौरान गांधी जी को कोलकाता से किस वर्ष गिरफ्तार किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में। और जो लाहौर षड्यंत्र हुआ था ये उन्नीस सौ उनतीस में ही हुआ था। और कांग्रेस के कराची अधिवेशन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किए थे सरदार पटेल ने। सविनय अवज्ञा आंदोलन कहेगा कब हुआ था? तो छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस में। चौरा चौरी आंदोलन कब हुआ था? चौरा चौरी घटना हुआ था चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना वर्ष अठारह सौ पचहत्तर में कहाँ की गई थी? तो ये किया गया था न्यूयॉर्क में। वही भारत में कहा गया तो चेन्नई के अडियार में किया गया था अठारह सौ बयासी में। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? हेलेना ब्लावट्स्की और कर्नल अल्टाक ने। हेलेना ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट किए थे। मद्रास के नाम बदलकर चेन्नई कब कर दिया गया था? उन्नीस सौ छियानवे में। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना लंदन में कब किए थे? तो उन्नीस सौ पाँच में किए थे। श्यामजी कृष्ण वर्मा इंडिया हाउस की स्थापना किए थे लंदन में उन्नीस सौ पाँच में। जो मैडम भिकाजी कामा थी वो पहली बार राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराई थी? तो जर्मनी के स्टुटगार्ट में, और कब? तो उन्नीस सौ सात में। आगे देखेंगे बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, राजा कृष्णदेव राय निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना संस्कृत भाषा में की? राजा जो कृष्णदेव राय थे ये कौन पुस्तक की रचना जो किए थे संस्कृत भाषा में किए थे? जाम्बावती कल्याणम की रचना संस्कृत भाषा में किए थे। अमुक्त माल्यवाद की रचना किए थे राजा कृष्णदेव राय किस भाषा में? तो तेलुगु भाषा में। जो कृष्णदेव राय थे ये किस वंश के थे? तो ये तुलु वंश के प्रतापी राजा थे और तुलु वंश के संस्थापक कहेगा तो वीर नरसिंह हो जाएंगे। कृष्णदेव राय कहेगा किसके समकालीन थे? तो ये बाबर के समकालीन थे और इनके शासनकाल में बारबोसा भारत आया था। तुलुगामा युद्ध नीति में तुलुगामा युद्ध नीति का प्रयोग कहेगा किस युद्ध में मुगलों ने किया था? तो ये पानीपत के जो प्रथम युद्ध हुआ था इसमें तुलुगामा नीति के प्रयोग मुगलों ने किया था। और पानीपत के प्रथम युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में और किसके किसके बीच? तो ये हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। पानीपत के द्वितीय युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच। चौसा के युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच। और घाघरा के युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतीस में महमूद लोदी और बाबर के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की विजयी हुई। आगे देखेंगे बाईस नंबर देखते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन है, रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सही है? तो इसमें एक, तीन और चार सही है। एक देखते हैं, यह पशुओं में अनुवांशिक परिवर्तन लाता है, ये सही है। यह रक्त संचार में व्यवधान पैदा करता है, ये भी सही है। यह कैंसर पैदा करता है, ये भी सही है। रेडियोधर्मी जो प्रदूषण है ये किस किस पर प्रभाव करता है? तो मनुष्य पे भी, जीव जंतु पे भी और पर्यावरण पे भी, ये तीनों पे बुरा प्रभाव पड़ता है रेडियोधर्मी प्रदूषण का। आगे देखेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में ओशनिक नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? भारत में ओशनिक नेशनल पार्क स्थित है कच्छ के रण गुजरात में। और चिल्का झील कहाँ है? तो ये खारे पानी की झील है ये, और ये उड़ीसा में है। सुंदरबन कहाँ स्थित है? सुंदरबन पश्चिम बंगाल में स्थित है। और निकोबार आइलैंड कहेगा तो ये अंडमान निकोबार में स्थित है। नल्ला मलाई की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? नल्ला मलाई की पहाड़ी कहेगा तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, आंध्र प्रदेश के रायलसीमा क्षेत्र में स्थित है। और कार्डमम की पहाड़ी जिसे इलायची की पहाड़ी भी बोलते हैं, और ये स्थित है केरल में। नंदा देवी कहेगा पर्वत कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में है। और अरावली पर्वत कहेगा तो राजस्थान में स्थित है। अरावली पर्वत जो है ये सबसे पुरानी पर्वत है और ये अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कहे तो गुरु शिखर हो जाएगा, जिसकी ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस मीटर। आगे देखते हैं, अष्टमुदी झील किस राज्य में स्थित है? अष्टमुदी झील कहेगा तो केरल में है। और पुलिकट झील कहेगा तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के सीमा पर है। पंपा झील कहेगा तो ये कर्नाटक में स्थित है। और लोकटक झील स्थित है मणिपुर में। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित घास के मैदान को मानचित्र के अनुसार उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाए। तो उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाना है तो पहले हो जाएगा पंपास, जो कि अर्जेंटीना के घास के मैदान है। उसके बाद हो जाएगा कैम्पोज, और उसके बाद हो जाएगा सेलवास, और उसके बाद हो जाएगा लानोस। लानोस कहेगा तो ये बेंजुलिया वेनेजुएला के घास के मैदान है। और जो सेलवास और कैम्पोस, जो कैम्पोस है ये घास के मैदान सवाना जलवायु के घास के मैदान क्षेत्र है। सेलवास और कैम्पोस क्या है तो ये सवाना जलवायु क्षेत्र के घास के मैदान है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, निम्न महत्वपूर्ण पतनों एवं उससे संबंधित देश की सही मिलान करें। एक तरफ पतन है, एक तरफ है देश, और इसका सही मिलान करना है। काहिरा पतन कहेगा कहाँ स्थित है? तो काहिरा पतन स्थित है मिस्र में। और वेलिंगटन पतन कहेगा तो ये न्यूजीलैंड में स्थित है। मास्को पतन कहेगा तो रूस में है। और लिस्बन पतन हो जाएगा पुर्तगाल में। न्यूजीलैंड पहला देश है जिन्होंने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था। और नील नदी के वरदान कहेगा किसे कहते हैं? तो नील नदी के वरदान कहते हैं मिस्र को। रूसी क्रांति कब हुआ था? रूसी क्रांति हुआ था 1917 में। और नेता कहेगा कौन थे? तो बी एस लेनिन थे। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। और कितने गणतंत्र में? तो पंद्रह गणतंत्र में हुआ था। आगे देख लेंगे। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, भारत का उपराष्ट्रपति किस सदन का पदेन सभापति होता है? तो भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं राज्यसभा के ये पदेन सभापति होते हैं। कहेगा किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद चौसठ के तहत। राज्यसभा ये उच्च सदन है और लोकसभा ये निम्न सदन है। संसद के दो सदन होते हैं, एक होते हैं उच्च सदन राज्यसभा, निम्न सदन लोकसभा। राज्यसभा का उल्लेख किया गया अनुच्छेद अस्सी में, लोकसभा का उल्लेख किया गया अनुच्छेद इक्यासी में। और वही विधानमंडल में कहेगा, यानी कि राज्य के विधानमंडल में तो विधानसभा हो जाएगा निम्न सदन और विधान परिषद हो जाएगा उच्च सदन। विधान परिषद का उल्लेख किया गया अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में और विधानसभा का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद एक सौ सत्तर में। महाधिवक्ता के पद का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? महाधिवक्ता का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में। और वही राज्यपाल के क्षमादान की शक्ति किस में है? तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ में है। वही राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद बहत्तर में किया गया है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के एक के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है और वही अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के दो के तहत राज्य मंत्री राज्य मंत्री में जो राज्य मंत्री परिषद है समूहक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। अब से पढ़ते हैं जो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के दो है इसके प्रति राज्य मंत्री परिषद जो है समूहक रूप से ये विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। और एक सौ चौंसठ के फर्स्ट में कहा गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति है। भारत के प्रथम विधि अधिकारी कहेगा तो महान्यायवादी होते हैं और महान्यायवादी की नियुक्ति किया गया अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा। भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका की शुरुआत हुई उस समय भारत के प्रधान न्यायाधीश कौन थे? उस समय भारत के प्रधान न्यायाधीश थे पी एन भगवती। और जनहित याचिका की शुरुआत किस देश से हुई थी? तो ये अमेरिका से हुआ था। कौन से मुख्य न्यायाधीश थे जो कि राष्ट्रपति भी बने थे? तो एम हिदायतुल्ला ये मुख्य न्यायाधीश से राष्ट्रपति बनने वाले प्रथम व्यक्ति थे।
संविधान सभा का आखिरी सत्र निम्नलिखित में से कब से कब तक चला था? संविधान सभा का आखिरी सत्र चला था चौदह से छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। चौदह से छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। संविधान सभा का गठन कब किया गया था? छः दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। और संविधान सभा के पहला बैठक आएगा तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। संविधान सभा के अंतिम बैठक आएगा तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ था, जिसमें राजेंद्र प्रसाद को प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित संसदीय समितियों में से सदस्यों की संख्या के आधार पर सबसे बड़ी संसदीय समिति कौन सी है? ये सदस्य के अनुसार सबसे बड़ी समिति हो जाएगा विभागीय अस्थायी समिति। इसमें कुल इकतीस सदस्य होते हैं, जो कि लोकसभा के इक्कीस होते हैं और राज्यसभा के दस होते हैं। लोकलेखा समिति में कुल बाईस सदस्य होते हैं, जो कि लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा के सात होते हैं। और सरकारी उपक्रम समिति में सेम ही होता है, लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा के सात होते हैं। लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति का जुड़वा बहन कहा जाता है। लोकलेखा समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस में। प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं और ये सभी लोकसभा से होते हैं। प्राकलन समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ पचास में और प्राकलन समिति को मितव्ययिता समिति भी कहते हैं। ये चारों समिति के कार्यकाल कहेगा, चारों समिति के जो सदस्य होते हैं इनका कार्यकाल एक वर्ष के होता है। और क्वेश्चन के अनुसार संसदीय समितियों में से सदस्यों के अनुसार सबसे बड़ा कहेगा संसदीय समिति कौन है, तो विधायी विभागीय अस्थायी समिति हो जाएगा सबसे बड़ा। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। भारतीय संविधान के विषय में उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? तो ये बोले थे केसी हियर। भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। भारतीय संविधान के विषय में उपरोक्त कथन निम्न में से किसका है? तो केसी हियर का। और भारतीय संघवाद को सरकारी संघवाद किसने कहा था? भारतीय संघवाद को सरकारी संघवाद कहे थे जी ऑस्टिन ने। आगे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो इसमें जो कैडमियम है ये रेडियोधर्मी तत्व नहीं है। और कैडमियम के विषाक्तता से कौन सा रोग होता है? तो इटाई इटाई रोग होता है। जो नाभिकीय रिएक्टर है उसमें ईंधन के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का। और पिच ब्लेड किसका अयस्क है? तो यूरेनियम का हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक थोरियम का उत्पादन किया जाता है और कहाँ से? तो केरल राज्य से। मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। रेडियम के खोज किसने किया था? तो मैडम क्यूरी की थी। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। रेडियो एक्टिव युक्त गैस कौन सी है? रेडियो एक्टिव युक्त गैस कहेगा तो रेडॉन हो जाएगा। और यह गैसों में सबसे भारी गैस है। रेडॉन जो है ये अक्रिय गैस है जो कि वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। कौन सी अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाया जाता है? तो रेडॉन हो जाएगा। और सर्वाधिक वायुमंडल में पाया जाने वाला अक्रिय गैस कहेगा तो आर्गन हो जाएगा, जिसकी प्रतिशत है जीरो पॉइंट नौ तीन प्रतिशत। जो जेनॉन अक्रिय गैस है इसको स्ट्रेंजर गैस भी बोलते हैं। और अक्रिय गैस में सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला कहेगा कौन है? तो ये जीनॉन हो जाएगा। और वैसे कहेगा तो कार्बन हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। छत्तीस नंबर हो जाएगा, हाइड्रोजन के किस समस्थानिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं और सभी में न्यूट्रॉन नहीं होता है। और इसका समस्थानिक का नाम हो जाएगा प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। और इसका समस्थानिक जो ट्राइटियम है ये, ये रेडियो एक्टिव समस्थानिक है। जो हाइड्रोजन के ट्राइटियम है ये क्या है? तो रेडियो एक्टिव समस्थानिक है। नाइट्रोजन के भी समस्थानिक की संख्या कहेगा तो तीन हो जाएगा। हाइड्रोजन को आवारा तत्व की संज्ञा भी दी गई है। सैंतीस नंबर है, चावल के अंकुर में बैकेन यानी कि फूली से सीडलिंग किस रोगजनक की वजह से उत्पन्न होती है? चावल के अंकुर में बैकन जिसे फूली से सीडलिंग कहा जाता है किस रोगजनक की वजह से उत्पन्न होता है? तो ये हो जाएगा जिब्रेला फुजिकुरोई। जिब्रेला फुजिकुरोई। चावल क्या है? तो ये खरीफ फसल है। और खरीफ फसल की बुआई कब होती है? जून जुलाई में। चावल की खेती के लिए कितनी वर्षा की आवश्यकता होती है? तो 100 सेंटीमीटर से अधिक। और तापमान कहेगा तो 40 से 42 डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए। आगे देखेंगे अड़तीस नंबर हो जाएगा, ऑक्टेन संख्या किसकी गुणवत्ता का मापक है? ऑक्टेन संख्या से पेट्रोल की गुणवत्ता का पता लगता है। और डीजल के गुणवत्ता का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सीटेन संख्या का। सोडियम धातु को किरोसिन के तेल में रखा जाता है क्योंकि ये वायु के साथ अभिक्रिया कर लेता है। संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है किसमें? संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण होता है गैस और द्रव्य में। और वही ठोस में कहेगा तो चालन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। और वायुमंडल जो गर्म होता है किसके मा-, किस माध्यम से? तो संवहन द्वारा। वायुमंडल गर्म होता है संवहन माध्यम से। निर्वात में प्रकाश के चाल कहेगा तो तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। आगे देखेंगे चालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित अवस्थाओं में से किसमें गीले कपड़े सबसे जल्दी सूख जाएंगे? तो ये आर्द्रता कम होगा और तापमान अधिक होगा उसमें। आर्द्रता को मापते हैं हाइग्रोमीटर में और तापमान का ऐसा ही मात्रा कहेगा तो केल्विन हो जाएगा। जो गीला कपड़ा है जल्दी सूखेगा जहाँ पे आर्द्रता कम होगा और तापमान अधिक होगा, यानी कि आर्द्रता अगर कम होगा वहाँ तापमान अधिक होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू दोनों होता है। आगे देखेंगे इकतालीस नंबर हो जाएगा, मनुष्य के आहार नाल का कौन सा प्रमुख भाग नहीं है? तो ये यकृत इसमें आहार नाल का प्रमुख भाग नहीं है। आंत को प्रभावित करता है पेचिश, टाइफाइड, ये दोनों आंत को प्रभावित करता है। और टाइफाइड का किसके द्वारा होता है? तो जीवाणु के द्वारा होता है। आमाशय के जठर रस से कौन सा एंजाइम निकलता है? आमाशय के जठर रस से पेप्सिन और रेनिन एंजाइम निकलता है। पेप्सिन के कार्य कहेगा तो ये प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है और रेनिन क्या करता है तो ये दूध को पचाता है, यानी कि दूध के पाचन में रेनिन एंजाइम कार्य करता है। यकृत से दो प्रोटीन निकलता है, फाइब्रिनोजन और हिपेरिन। फाइब्रिनोजन के कार्य कहेगा तो ये रक्त के थक्का बनने में मदद करता है और हिपेरिन क्या है तो ये मानव शरीर में, मानव शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है। और ये दोनों निकलता है कहाँ से? तो यकृत से। बयालीस नंबर हो जाएगा, सेंधा नमक में कौन सा खनिज होता है? सेंधा नमक में सोडियम पाया जाता है और क्लोरोफिल में पाया जाता है मैग्नीशियम। जिप्सम में कहेगा क्या रहता है? तो जिप्सम में कैल्शियम और सल्फर अधिक मात्रा में रहता है। पोटेशियम का कार्य कहेगा तो ये हृदय के धड़कन को नियंत्रण में कौन कार्य करता है? तो पोटेशियम कार्य करता है। और सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु कहेगा तो पोटेशियम हो जाएगा। आगे देखेंगे तैंतालीस नंबर हो जाएगा, पसीना उस स्थिति में होगा जो कि सबसे अधिक कह रहा है कि पसीना किस स्थिति में सबसे अधिक निकलता है? तो जब ताप अधिक होगा और जो हवा होगा आर्द्र होगा, उस स्थिति में पसीना सबसे अधिक निकलेगा। ताप अधिक और हवा आर्द्र होने पर शरीर से पसीना अधिक निकलेगा। और पसीना क्या करता है? तो शरीर के गंदगी को बाहर निकालता है। सीएनजी में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व मौजूद होता है? कॉम्प्रेस नेचुरल गैस में कौन सा, किसकी मात्रा कहेगा सर्वाधिक रहता है? तो मीथेन का। और मीथेन का अन्य नाम कहेगा तो मार्श गैस है और इसको विस्फोटक के रूप में भी प्रयोग करते हैं। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। और वायुमंडल में सबसे अधिक नाइट्रोजन पाया जाता है अठहत्तर प्रतिशत। सी ओ टू को कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल किया गया था, कहाँ पे? तो जापान में। और डेट कहेगा तो उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। और कहेगा ये प्रभाव में कब आया था? तो दो हज़ार पाँच में प्रभाव में आया था। आगे देखेंगे पैंतालीस नंबर हो जाएगा, राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध होता है। तो राष्ट्रीय विकास परिषद के कार्य हो जाएगा जो पंचवर्षीय योजना है उसको अनुमोदन करता है। अंतिम रूप से अनुमोदन कौन करता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद। और इसका गठन हुआ था छह अगस्त उन्नीस सौ बावन में। केंद्र एवं राज्य के वित्तीय संबंध से कौन संबंध रखता है? तो वित्त आयोग जो है ये केंद्र और राज्य का वित्तीय संबंध जो है उसको देखता है। और वित्त आयोग के गठन किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। और इसका कहेगा किस अनुच्छेद में उल्लेख है? तो दो सौ अस्सी में। आगे देखेंगे छियालीस नंबर हो जाएगा, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिक अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो ये केवल स्ट्रोमा में संपन्न होता है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? तो ये इसे कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। और वसा का जो संश्लेषण होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और वसा में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो फैट पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया खोज हुआ था अठारह सौ छियासी में और अल्टमैन किए थे। नामकरण कहेगा तो कार्ल बेंडा किए थे। जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को आसान कर देता है। जठर रस जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक जो अम्ल है पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को क्या करता है? तो आसान कर देता है। लाइपेज का कार्य क्या है? तो ये वसा को ग्लिसरॉल में बदलता है। लाइपेज वसा को ग्लिसरॉल में बदलता है। एमाइलेज जो है कहाँ पाया जाता है? ये लार में पाया जाता है। ट्रिप्सिन का कहेगा स्राव कहाँ से होता है? तो ट्रिप्सिन एंजाइम का स्राव होता है अग्नाशय से। आगे देखेंगे अड़तालीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा तत्व प्रोटीन संश्लेषण के लिए अनिवार्य है? तो ये नाइट्रोजन हो जाएगा। और मटर में जो मार्स रोग होता है ये किसकी कमी के कारण होता है? मैग्नीज के कारण। मटर में मार्स रोग मैग्नीज के कमी के कारण होता है। हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कैल्शियम और फास्फेट। इंसुलिन में कहेगा कौन सी धातु पाई जाती है या कौन सी तत्व पाया जाता है? तो जिंक पाया जाता है। इंसुलिन में जिंक पाया जाता है। आगे देखेंगे उनचास नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो ऊतक का। और लिम्नोलॉजी में अध्ययन किया जाता है झीलों तथा अलवणीय जलीय पादपों का अध्ययन किया जाता है लिम्नोलॉजी में। पेडोलॉजी में मृदा संबंधी अध्ययन किया जाता है। और सिल्वीकल्चर में वनों के वृक्षों का अध्ययन किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे पचास नंबर, निम्न में से किसे पादप एवं जंतु का संयोजक जीव कहा जाता है? तो यूग्लीना को पादप और जंतु का संयोजक जीव कहा जाता है। यूग्लीना के अन्य नाम कहेगा तो हरा प्रोटोजोआ भी हो जाएगा। अमीबा का है तो अमीबा कवक है। प्रोटोजोआ का है तो ये एक प्रकार के एक कोशिकीय जीव है। प्रोटोजोआ क्या है तो एक कोशिकीय जीव है। पिछला जो प्रैक्टिस सेट चौवन था उसमें एक क्वेश्चन गलत हो गया था। कांग्रेस के जो उन्नीस सौ अड़तीस में अधिवेशन हुआ था उसका अध्यक्षता किए थे सुभाष चंद्र बोस। उसका जो अध्यक्षता किए थे सुभाष चंद्र बोस किए थे। और हम बोल दिए थे जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू नहीं होगा। उन्नीस सौ अड़तीस के कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था हरिपुरा में, उसका अध्यक्षता किए थे सुभाष चंद्र बोस। और उन्नीस सौ उनचालीस में जो भी हुआ था त्रिपुरी, उसमें भी अध्यक्षता किए थे सुभाष चंद्र बोस ही। उसमें सुभाष चंद्र बोस और महात्मा गांधी में अनबनी हो गई थी और महात्मा गांधी के जो कैंडिडेट थे पट्टाभी सीतारमैया खड़ा हुए थे और इधर से थे सुभाष चंद्र बोस, जो कि पट्टाभी सीतारमैया को हरा कर और इन्होंने त्याग पत्र दे दी और उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। और उन्नीस सौ उनचालीस में पट्टाभी सीतारमैया को त्याग पत्र देने के बाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे राजेंद्र प्रसाद। और जवाहरलाल नेहरू जो है ये कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष बने बने हैं। एक बार बने हैं उन्नीस सौ उनतीस में, जो कि लाहौर अधिवेशन था, और दूसरा था उन्नीस सौ छत्तीस जो कि लखनऊ अधिवेशन था, और तीसरा था उन्नीस सौ सैंतीस जो कि कांग्रेस का पहला ऐसा अधिवेशन था जो कि गांव में हुआ था। और ये कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था फैजपुर में, फैजपुर जो कि महाराष्ट्र में है। आगे देख लेंगे, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रैक्टिस सेट पचपन। देखते हैं, पहला क्वेश्चन हो जाएगा, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम कब फेंका था? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जो हैं केंद्रीय विधानसभा में बम कब फेंके थे? तो ये फेंके थे आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में। और वही भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु के कया फांसी कब दिया गया था? तो ये दिया गया था तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस में। भगत सिंह का जन्म हुआ था अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात को और पंजाब के एक गांव है बंगा में। दो नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि इस सल्तनत शासक के समय मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था, तो ये हो जाएगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के शासक में, इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। और इल्तुतमिश के शासनकाल में जो मंगोल शासक था चंगेज खां भारत पर आक्रमण किया था, डेट कहेगा तो बारह सौ इक्कीस ईस्वी में। इल्तुतमिश ने चालीसा दल की स्थापना किया था जो कि समाप्त किया बलबन ने। चालीसा दल की स्थापना किए थे इल्तुतमिश और समाप्त किए थे बलबन ने। और इल्तुतमिश सल्तनत काल के पहला शासक थे जिन्होंने जि-, जिन्होंने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने दास वंश के संस्थापक थे जिन्हें गुलाम वंश भी कहा जाता था। और वही मोहम्मद बिन तुगलक को पागल शासक की संज्ञा दी गई है और इन्होंने सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत भी की थी। आगे देख लेंगे, तीन नंबर हो जाएगा, श्रीरंगपट्टनम की संधि निम्न में से किसके साथ हुई थी? श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के बीच। टीपू सुल्तान की मृत्यु कहेगा तो सत्रह सौ निन्यानवे में हो गया था और लॉर्ड कॉर्नवालिस ने पश्चिम बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लागू किए थे सत्रह सौ तिरानवे में। और वही श्रीरंगपट्टनम की कहेगा संधि कब हुआ था तो सत्रह सौ बानवे में हुआ था। हैदर अली कहेगा मृत्यु कब हुआ था? हैदर अली की मृत्यु हुआ था सत्रह सौ बयासी में। और सत्रह सौ बयासी में ही सालाबाई की संधि हुआ था मराठा और अंग्रेज के बीच। मराठा या ईस्ट इंडिया इंडिया के बीच हुआ कह सकते हैं, या अंग्रेज के बीच हुआ था। सालाबाई की संधि सत्रह सौ बयासी में और हैदर अली की मृत्यु हुआ था सत्रह सौ बयासी में। टीपू सुल्तान की मृत्यु कहेगा तो सत्रह सौ निन्यानवे हो जाएगा। चार नंबर देखेंगे, प्रसिद्ध पुस्तक लीलावती किस विषय से संबंधित है? लीलावती पुस्तक का संबंध कहेगा तो गणित से हो जाएगा। और लीलावती पुस्तक के लेखक हो जाएंगे भास्कराचार्य। और चिकित्सा विज्ञान के जनक कहेगा तो चरक हो जाएंगे और ये कनिष्क के दरबार में रहते थे। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, मुगल काल में दरोगा का पद किस विभाग से संबंधित था? जो दरोगा का पद था वो टकसाल विभाग से संबंधित था। और वही मुगल काल में पुलिस विभाग को क्या कहते थे? तो कोतवाल। और सैन्य विभाग के जो अध्यक्ष थे उसका वो, वो क्या कहलाते थे? मुगल काल में जो सैन्य विभाग के अध्यक्ष थे उनको मीर बख्शी के नाम से जाना जाता था। जीना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन चाहते हैं, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? जीना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन चाहते हैं, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? तो यह कथन सरदार वल्लभ भाई पटेल से है। और भारत का एकीकरण का पिता कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। महात्मा गांधी कांग्रेस के कराची अधिवेशन में नारा दिया था कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवादी नहीं। और जो कांग्रेस के कराची अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में, उसका अध्यक्षता किए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। संविधान सभा के कहेगा अध्यक्ष कौन थे? तो राजेंद्र प्रसाद थे। आगे देखेंगे सात नंबर हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन के समय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये पारित किया गया था उन्नीस सौ चार में। और बंगाल के विभाजन कहेगा कब हुआ था? तो इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच में। बंगाल के विभाजन में, बंगाल के विभाजन के विरुद्ध में किया गया था स्वदेशी आंदोलन उन्नीस सौ पाँच में ही। और महिला ने ओलंपिक खेल में भाग लेना कब स्टार्ट की थी? तो उन्नीस सौ ईस्वी में महिला ने ओलंपिक खेल में भाग लेने के स्टार्ट की थी। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस समाजवादी दल का प्रथम अधिवेशन निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ? वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस समाजवादी दल का प्रथम अधिवेशन निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ था? तो ये हुआ था पटना में। और कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष बने थे डब्ल्यू सी बनर्जी और यह हुआ था मुंबई अधिवेशन अठारह सौ पचासी में। और कांग्रेस की जो पहला अधिवेशन था उसमें कितने अनुयायी भाग लिए थे? तो बहत्तर। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन जो कि उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, इसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग का मिलन हुआ था और बंटवारा हुआ था उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन में, जिसका अध्यक्षता किए थे रास बिहारी घोष। और उन्नीस सौ सोलह में कांग्रेस के अध्यक्ष क्या कौन थे? अंबिका चरण मजुमदार, यानी कि एसी मजुमदार। कांग्रेस के प्रथम प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष बनने वाला कहेगा कौन थे? तो जॉर्ज यूले थे और ये कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष बने थे इलाहाबाद अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी में। आगे देखेंगे नौ नंबर हो जाएगा। लॉर्ड डलहौजी ने व्यापक सिद्धांत के अंतर्गत भारतीय रियासतों को कितने भागों में बांटा था? तो ये बांटा था तीन भाग में। और इन्हीं के कार्यकाल में पहली बार भारत में ट्रेन की शुरुआत हुई सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में और चौंतीस किलोमीटर ही चली थी बम्बई से थाने के बीच। उस समय मुंबई के जो नाम था बम्बई था और बम्बई से मुंबई किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में।
सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना लॉर्ड डलहौजी ने ही की थी और इनका कार्यकाल कहेगा था अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन तक था। अस्थायी बंदोबस्त पद्धति को किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में सत्रह सौ तिरानवे में पश्चिम बंगाल में। बंगाल के शेर किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड वेलेजली को। और जो रॉबर्ट क्लाइव थे ये बंगाल में द्वैध शासन लागू किए थे सोलह सौ पैंसठ में। रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ में लागू किए थे और रॉबर्ट क्लाइव बंगाल में द्वैध शासन लागू किए थे सत्रह सौ पैंसठ में और उसे समाप्त किए वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर में। लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में ही तार सेवा की शुरुआत की गई थी और इन्होंने लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति को समाप्त किए। लॉर्ड डलहौजी विलय नीति को समाप्त किए थे। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, ग्यारह नंबर हो जाएगा, सोम प्रकाश सोम प्रकाश नामक पत्रिका किसने शुरू किया था? सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र जो था किसने शुरू किया था? तो ये शुरू किए थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। और विधवा पुनर्विवाह की स्थापना भी ईश्वर चंद्र विद्यासागर किए अठारह सौ छप्पन में। सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस मिलकर इंडिया एसोसिएशन के गठन किए थे अठारह सौ छिहत्तर में। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक दयानंद सरस्वती हो जाएंगे और इनका कथन है वेदों की ओर लौटो। और एक क्वेश्चन आता है कि प्रकृति की ओर लौटो ये किसने कहा था? तो रूसो कहा था। रूसो ने बोला था प्रकृति की ओर लौटो और दयानंद सरस्वती का कथन है वेदों की ओर लौटो। राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे अठारह सौ अट्ठाईस में और आत्मीय सभा की स्थापना अठारह सौ पंद्रह में किए थे। अभ्युदय पत्रिका के संपादक कहेगा तो मदन मोहन मालवीय हो जाएंगे। प्रसिद्ध पुस्तक जीवन की उत्पत्ति किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है ओपेरिन के द्वारा। साइटोकाइनिन जो हार्मोन है इसका खोज किए थे मिलर उन्नीस सौ पचपन में। और साइटोकाइनिन जो हार्मोन है ये कोशिका के विभाजन में भाग लेता है। प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत या उत्तरजीविता के सिद्धांत कहेगा किसने दिया था? तो ये दिए थे चार्ल्स डार्विन ने। और अर्थशास्त्र के पिता किसे कहते हैं? तो एडम स्मिथ को कहते हैं। आगे देख लेंगे, तेरह नंबर हो जाएगा। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? तो ये सुनाए थे लॉर्ड कैनिंग। और जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह हुआ था लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में हुआ था। बटलर कमेटी की स्थापना किए थे सर बटलर उन्नीस सौ सत्ताईस में। इनकी अध्यक्षता में बटलर कमेटी की गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। और अठारह सौ तैंतीस के एक्ट के तहत भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनने वाले व्यक्ति हो जाएंगे लॉर्ड विलियम बेंटिंक और ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे।
अंतिम मराठा पेशवा कहेगा तो कौन हो जाएंगे? अंतिम मराठा पेशवा हो जाएंगे बाजीराव द्वितीय। बाजीराव द्वितीय ने ही बेसिन के संधि किए थे अंग्रेजों के साथ 1802 में। बाजीराव द्वितीय ने ही बेसिन के संधि किए थे अंग्रेज के साथ 1802 में। और वही पेशवा के कहेगा मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मराठा समाज के संस्थापक हो जाएंगे शिवाजी, और इनका जन्म हुआ था 1627 में। और कहाँ पे हुआ था? तो शिवनेर में हुआ था। इनका जन्म हुआ था शिवनेर में। और इन्होंने अपना राज्याभिषेक कब करवाए थे? तो 1674 में। आगे देखेंगे 15 नंबर हो जाएगा, संपूर्ण भारत में जनगणना का कार्य कब से शुरू किया गया? यानी कि नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई? तो 1881 में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। भारत में जनगणना की शुरुआत करेगा तो 1872 में हुआ था लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। और जाति आधारित जनगणना की शुरुआत हुआ था 1931 में। जो 2011 के जनगणना हुआ था वो क्रम से कहेगा तो 15वीं जनगणना थी और स्वतंत्र भारत की 7वीं थी। और वही 2011 के जनगणना आयुक्त कहेगा तो सी चंद्रमौली हो जाएंगे। शिमला का संत के नाम से किसे जाना जाता है? शिमला के संत के नाम से जाना जाता है ए ओ होम, ए ओ ह्यूम को। और इन्होंने कांग्रेस की स्थापना किया था। किसके कार्यकाल में? तो उस समय लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल था। और कांग्रेस के पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ था 1885 में, जिसका अध्यक्षता किए थे डब्ल्यू सी बनर्जी ने। और वही पहला ऐसा गवर्नर था जिसका हत्या चाकू मार के कर दिया गया था, तो लॉर्ड मेयो हो जाएगा। ये अंडमान निकोबार की यात्रा पर जा रहा था, उसी समय इसे चाकू मारकर हत्या कर दी गई। दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के 3 बार अध्यक्ष बने थे। पहली बार बने थे कलकत्ता अधिवेशन 1886 में, दूसरी बार बने थे लाहौर अधिवेशन 1893 में, और तीसरी बार बने 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में। पहला कलकत्ता अधिवेशन 1886 में और लास्ट में बने 1906 में कलकत्ता अधिवेशन, 1893 में लाहौर अधिवेशन में। दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के 3 बार अध्यक्ष बने थे। आगे देखेंगे, बिहार में नशाख पिंड आंदोलन का संबंध निम्नलिखित में से किस आंदोलन से है? बिहार में जो नशाख पिंड आंदोलन का संबंध है वो हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन से। और बानर सेना और मजरी सेना का संबंध कहेगा तो सविनय अवज्ञा आंदोलन से हुआ था, जिसकी शुरुआत महात्मा गांधी 6 अप्रैल 1930 में किए थे। चंपारण सत्याग्रह हुआ था 1917 में, और यहाँ आमंत्रित महात्मा गांधी को कहेगा किसने किया था? तो ये किए थे राजकुमार शुक्ल, और राजकुमार शुक्ल के गांव के नाम कहेगा तो मुरली भोरवा हो जाएगा। असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुआ था 1 अगस्त 1920 में, और असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी बंद कर दिए थे चौरा चोरी कांड के कारण, जो कि हुआ था 4 फरवरी 1922 में गोरखपुर में।
भारत छोड़ो आंदोलन से जो पटना में सात शहीद युवा स्मारक है और उससे जुड़ा है। जो पटना के सात शहीद युवा स्मारक है वो जुड़ा हुआ है भारत छोड़ो आंदोलन से। और सात जो युवा थे ये सचिवालय पर झंडा फहरा फहराते समय ये शहीद हो गए थे, यानी कि वहाँ झंडा फहराते समय ये शहीद हो गए थे और फहरा भी दिए थे। और ये जुड़े हैं भारत छोड़ो आंदोलन से, जो कि आठ या नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत में स्थलरुद्ध राज्यों की संख्या कितनी है जिसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करती है? तो इसमें पांच राज्य हो जाएगा और केंद्र शासित प्रदेश दो हो जाएगा। और पांच राज्य कौन कौन से हैं? हरियाणा, मध्य प्रदेश, झारखंड, तेलंगाना और छत्तीसगढ़। और दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली हो जाएगा और चंडीगढ़ हो। ये पांच राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश स्थलरुद्ध राज्य है जो कि किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। इन मैदानों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम क्या है? इन मैदानों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम कह रहा है क्या है? तो ये हो जाएगा रुहेलखंड का मैदान, उसके बाद हो जाएगा अवध का मैदान, और उसके बाद हो जाएगा मगध का मैदान, और उसके बाद हो जाएगा मिथिला का मैदान। और इनका क्रम पश्चिम से पूर्व की ओर है। इसमें कुछ व्याख्या करने लायक नहीं है, तो आगे बढ़ते हैं। बीस नंबर हो जाएगा, माही नदी किस खाड़ी सागर में गिरती है? माही जो नदी है किस खाड़ी या सागर में गिरती है? तो माही नदी गिरती है खंबात की खाड़ी में। और वही महानदी कहेगा ये गिरती है बंगाल की खाड़ी में। यहाँ ध्यान से देखिएगा, माही नदी गिरती है खंबात की खाड़ी में और महानदी गिरती है बंगाल की खाड़ी में। लूनी जो नदी है ये कच्छ के रण में समा जाती है। और अरब सागर में गिरती है नर्मदा नदी, ताप्ती नदी और सिंधु नदी। आगे बढ़ेंगे, इक्कीस नंबर हो जाएगा, तालचेर जो कि उड़ीसा में स्थित है किस लिए प्रसिद्ध है? तलचर या तालचेर किस लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ कोयला खनन भी होता है और जल संयंत्र के लिए प्रसिद्ध है। कोयला खनन या जल संयंत्र के लिए ये प्रसिद्ध है। और जो बैलाडीला छत्तीसगढ़ में स्थित है ये किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है लौह अयस्क के लिए। भारत में सर्वाधिक अभ्रक का उत्पादन करने वाला राज्य कहेगा तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा। और जामनगर जो कि गुजरात में है ये पेट्रोलियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। थारू जनजाति किस प्रदेश में नहीं मिलती है? थारू जो जनजाति है ये जम्मू कश्मीर में नहीं मिलती है। बाकी उत्तर प्रदेश, बिहार और उत्तराखंड में पाई जाती है थारू जनजाति। जम्मू कश्मीर के प्रमुख जनजाति हो जाएगा गुर्जर, और गुर्जर कहेगा तो ये राजस्थान के है। ध्यान से देखिएगा, गुर्जर कहेगा तो जम्मू कश्मीर के जनजाति हो जाएगी और गुज्जर कहेगा तो ये राजस्थान की जनजाति है। थारू एकमात्र जनजाति है जो कि दिवाली को शोक के रूप में मना मनाती है। दिवाली पर्व को ये कि शोक के रूप में मनाती है। इसे याद कर सकते हैं, याद करने के लिए बस बोलते हैं थारू जो जनजाति है दारू नहीं पीती है, इसलिए दिवाली को शोक के रूप में मनाती है। ये बस याद करने के लिए ऐसे याद कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विश्व की सबसे बड़ी प्लेट कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी प्लेट हो जाएगा प्रशांत प्लेट। और सबसे कहेगा बड़ा महासागर कौन सा हो जाएगा? तो प्रशांत महासागर ही है। और अमेरिका, जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जानते हैं। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जानते हैं। और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप को पक्षी वाली द्वीप कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप को पक्षी वाला द्वीप कहा जाता है। और अफ्रीका महाद्वीप को काला महाद्वीप कहते हैं। भूमिगत जल समस्त जल राशि का कितना प्रतिशत जल संचय करता है? जो भूमिगत जल है ये समस्त जल राशि का जीरो पॉइंट छः आठ प्रतिशत जल संचय करता है। और कहेगा पृथ्वी पर कुल जल की प्रतिशत कितना है? तो पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत पर जल पाया जाता है, जिसमें मीठा जल की प्रतिशत है दो पॉइंट चार प्रतिशत। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, नामीबा मरुस्थल का विस्तार क्षेत्र निम्नलिखित में से किन देशों में है? नामीबा मरुस्थल का विस्तार क्षेत्र कहेगा तो नामीबिया, अंगोला और दक्षिण अफ्रीका ये तीनों में है। अंगोला के राजधानी कहेगा तो लुआंडा हो जाएगा और नामीबिया की राजधानी हो जाएगा विंडहोक। दक्षिण अफ्रीका के तीन राजधानी है, तो प्रिटोरिया कहेगा तो इसका कार्यपालिका राजधानी हो जाएगा और ब्लोमफांटेन कहेगा तो ये न्यायिक राजधानी हो जाएगा और केप जो टाउन है ये विधायी राजधानी है। दक्षिण अफ्रीका के तीन राजधानी है। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर हो जाएगा, निम्न शहरों को नदियों के किनारे अवस्थिति का सही मिलान करें। छपरा स्थित है सरयू नदी के किनारे, जहानाबाद कहेगा तो दरधा नदी के किनारे स्थित है, दरभंगा स्थित है बागमती के किनारे और फतुआ, फतुआ नदी के किन-, फतुआ जो शहर है ये पुनपुन नदी के किनारे स्थित है और पुनपुन नदी फतुआ के पास गंगा नदी में समा जाती है। अयोध्या भी सरयू नदी के किनारे स्थित है। बारहमासा या पद्मावत के लेखक कहेगा तो मलिक मोहम्मद जायसी हो जाएंगे। बारहमासा या पद्मावत पुस्तक के लेखक हो जाएंगे मलिक मोहम्मद जायसी। और कुछ यहाँ देखते हैं, जो शेख सलीम चिश्ती हैं, शेख सलीम चिश्ती इनका दरगाह कहेगा तो फतेहपुर सीकरी में है, जिसका स्थापना किए थे अकबर, जो कि उत्तर प्रदेश में है। शेख सलीम चिश्ती के दरगाह हो जाएगा फतेहपुर सीकरी और मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह हो जाएगा अजमेर, जो कि राजस्थान में स्थित है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, घूमती हुई वस्तु, घूमती हुई वस्तुओं की गति मापने के यंत्रों को क्या कहते हैं? घूमती हुई वस्तु की गति मापने वाला जो यंत्र होता है उसे गायरोस्कोप कहते हैं। गायरोस्कोप क्या मापता है? घूमती हुई वस्तुओं की गति। और ऊंचे ताप मापने वाले यंत्र को कहते हैं पायरोमीटर। और पॉलीग्राफ से झूठ, झूठ बोलने वाले व्यक्ति की जांच की जाती है।
आगे देखेंगे अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, समतल दर्पण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब में पार्श्व उत्क्रमण नहीं होता है, ये गलत है जबकि होता है। बाकी ऑप्शन देखते हैं। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है, ये सही है। समतल दर्पण में प्रतिबिंब आभासी एवं सीधा बनता है, ये भी सही है। समतल दर्पण में दर्पण से बिंब की दूरी एवं दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी हमेशा समान होती है, ये तीनों सही है। नर्मदा और ताप्ती के बीच कौन सी पहाड़ी स्थित है? नर्मदा और ताप्ती के बीच कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो सतपुड़ा पहाड़ी। आगे देखेंगे उनतीस नंबर हो जाएगा, तेल जल की सतह पर पृष्ठ पर फैल जाता है, इसका मुख्य कारण क्या है? जो तेल का घनत्व होता है वो जल से कम होता है और जिसका घनत्व कम होगा वो तैरने लगेगा। तो तेल का जो घनत्व है वो जल से कम होता है, इसलिए तेल पानी के पृष्ठ पर तैरने लगता है। और इसका कारण कहेगा, इसका कारण हो जाएगा पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या होता है? तो पृष्ठ तनाव का मात्रक हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। पृष्ठ तनाव का मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर। और द्रव्य का ताप बढ़ाने पर पानी का द्रव्य का ताप बढ़ाने पर द्रव्य का पृष्ठ तनाव क्या होगा? तो ये घटता है। और जो पेंट करने वाला ब्रश है वो आपस में किसके कारण चिपक जाता है? तो ये पृष्ठ तनाव के कारण ही। आगे देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, इसमें निम्नलिखित को मिलान करना है। तो जूल कहेगा किसका एसआई मात्रक है? तो कार्य और ऊर्जा का एसआई मात्रक हो जाएगा जूल। एम्पियर हो जाएगा विद्युत धारा का, वाट हो जाएगा शक्ति का, और वोल्ट हो जाएगा विभवांतर का। कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, और कार्य करने की दर को क्या कहेंगे? तो शक्ति कहेंगे। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस बल के कारण दूध को मथने के पश्चात क्रीम दूध से पृथक हो जाता है? तो ये हो जाएगा अपकेंद्रीय बल, और अपकेंद्रीय बल को आभासी बल भी कहते हैं। और सबसे कमजोर बल कहेगा तो गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा, और सबसे मजबूत बल जो होता है वो नाभिकीय बल होता है। घर्षण बल को क्षयकारी बल भी कहते हैं। और जो ग्रह परिक्रमा करते हैं उसमें क्या होता है? तो अभिकेंद्रीय बल होता है। ध्वनि तरंग निम्नलिखित में से किस माध्यम में नहीं चल सकेगी? तो ध्वनि जो तरंग है ये गैस में नहीं चलती है। और निर्वात में प्रकाश के चाल कहेगा तो तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। ठोस में ऊष्मा का जो परिचलन या जो ठोस में ऊष्मा का परिचलन होता है ये चालन विधि से होता है, और द्रव्य और गैस में ऊष्मा का परिचलन होता है संवहन विधि से। ध्वनि क्या है? तो ये अनुदैर्ध्य तरंग है, ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। आगे देखेंगे अड़तीस नंबर हो जाए, तैंतीस नंबर हो जाएगा, बिजली चमकने से जंगलों में आग लग जाती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है, तो इसमें होती है विद्युत ऊर्जा। बिजली चमकने से जंगलों में आग लग जाती है क्योंकि इसमें होता है विद्युत ऊर्जा। और जो तड़ित चालक होता है कि किसका बनता है? ये तड़ित चालक तांबा का बना होता है। बैटरी में होता है रासायनिक ऊर्जा और कोयला से ऊष्मीय ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। ऊष्मीय ऊर्जा द्वारा विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है कोयला से। निम्नलिखित में से किसने लेजर का आविष्कार किया था? तो लेजर के आविष्कार किए थे थियोडर मेनन, इसे शॉर्टकट में टी एच मेनन भी बोलते हैं। प्रेशर कुकर के कहेगा कौन आविष्कार किए थे? तो डेनिस पैपिन प्रेशर कुकर के आविष्कार किए थे। पैंतीस नंबर हो जाएगा, अल्फा किरण के लिए निम्नलिखित कथन में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये फोटोग्राफिक प्लेट पर कोई प्रभाव नहीं डालता है, ये कथन सही नहीं है जबकि डालता है। बाकी ऑप्शन देखते हैं। ये एक धन आवेशित किरण है, ये सही है। ये विद्युत क्षेत्र में ऋण आवेशित प्लेट की ओर विक्षेपित हो जाता है, ये भी सही है। इनका वेग जो है प्रकाश के वेग का एक बटे दस होता है, ये भी सही है। और अल्फा किरण के आयनन क्षमता अधिक होता है और बेधन क्षमता कहेगा तो कम होता है। छत्तीस नंबर हो जाएगा, परमाणु भार के अनुसार तत्वों का सही क्रम को चिन्हित करें। परमाणु भार के अनुसार दर्शाना है तो पहले हो जाएगा एल्युमिनियम, उसके बाद लोहा, उसके बाद तांबा और उसके बाद चांदी। एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक तेरह होता है, लोहा के छब्बीस, तांबा के उनतीस और चांदी के सैंतालीस। अधिकांश परमाणु क्रमांक के दुगना होता है परमाणु द्रव्यमान, तो परमाणु क्रमांक के अनुसार सजा दीजिए, उसके बाद सही हो जाएगा। सर्वाधिक विद्युत का अच्छा चालक कहेगा तो चांदी हो जाएगा, विद्युत का सबसे अच्छा चा, चालक कहेगा तो चांदी हो जाएगा। और वही पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु कहेगा तो एल्युमिनियम हो जाएगा। कच्चे आम में कौन सा अम्ल पाया जाता है? कांचा आम में पाया जाता है टार्ट्रिक अम्ल, और ये इमली में भी पाया जाता है। एसेटिक अम्ल पाया जाता है सिरका में, जिसका सूत्र होता है C H three C double O H. Citric अम्ल पाया जाता है नींबू या संतरा में। लैक्टिक अम्ल कहेगा तो दूध में पाया जाता है। आगे देखेंगे अड़तीस नंबर हो जाएगा, ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है? ब्लीचिंग पाउडर में होता है calcium oxychloride. Calcium oxychloride bleaching powder का सूत्र कहेगा तो C A O C L two होता है। अमोनियम क्लोराइड के सूत्र हो जाएगा N H four C L. और कैल्शियम कार्बोनेट को धोने वाला सोडा कहा जाता है। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है? तो ये बुझा हुआ चूना है। निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में उपयोग किया जाता है? तो ये हो जाएगा पॉलीकार्बोनेट या पॉलीएमाइड। बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने के लिए पॉलीकार्बोनेट या पॉलीएमाइड का प्रयोग किया जाता है। बेकेलाइट का स्विच बनाया जाता है, जो बोर्ड का स्विच होता है वो बेकेलाइट के बनाया जाता है, क्योंकि बेकेलाइट जो ऊष्मा और विद्युत दोनों के कुचालक है। टेफ्लॉन क्या है? तो ये नॉन स्टिक जो बर्तन होता है उस पर टेफ्लॉन की परत परत जो है चढ़ाई जाती है। आगे देखेंगे, चालीस नंबर हो जाएगा, सूखी सेल में निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? सूखी सेल में पाई जाती है रासायनिक ऊर्जा। और यांत्रिक ऊर्जा ये स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। आगे देखेंगे गन मेटल कहेगा कि गन मेटल में कौन सा अव्यय होता है? गन मेटल, गन मेटल में होता है तांबा, जस्ता और टीन। तांबा और जस्ता टीन मिलकर क्या बनता है? तो गन मेटल। और वही टीन के जगह पर अगर निकेल कहेगा तो ये होगा जर्मन सिल्वर, यानी कि जर्मन सिल्वर में तांबा, जस्ता और निकेल होता है और गन मेटल में तांबा, जस्ता और टीन होता है। तांबा और जस्ता के मिश्रण को पीतल कहते हैं। बयालीस नंबर हो जाएगा, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड खाली स्थान का एक उदाहरण है, तो ये उदाहरण है सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग का। भारतीय इस्पात प्राधिकरण सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग का एक उदाहरण है और सार्वजनिक क्षेत्र में सरकारी क्षेत्र और निजी क्षेत्र ये दोनों आ जाता है। जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना की सिफारिश का आधार क्या था? तो ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो कि उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ छियासी था और इसके सिफारिश का आधार था जवाहर नवोदय विद्यालय, यानी कि इसके सिफारिश पर जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना की गई थी। सैंडलर आयोग का गठन किया गया था 1917 में और ये जुड़ा हुआ है शिक्षा सुधार से। और हार्टोग जो समिति है, हार्टोग समिति का संबंध हो जाएगा शिक्षा से, जो कि गठन किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में और ये शिक्षा का सर्वेक्षण करने के लिए इसका गठन किया गया था। कोठारी आयोग का संबंध हो जाएगा ten plus two plus three model से, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ में इसका गठन किया गया था। कोठारी समिति का संबंध हो जाएगा ten plus two plus three से और इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ में। आगे देखेंगे चौवालीस नंबर हो जाएगा, जुगनू एक प्रकार का है। जुगनू क्या है? तो जुगनू एक प्रकार का कीट है और कीट में पैरों की संख्या कहेगा तो छः होता है। कृमि से क्या होता है? तो कृमि से फाइलेरिया रोग होता है। पक्षी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ऑर्निथोलॉजी में पक्षी का अध्ययन किया जाता है। मोलास्का संघ के अंतर्गत ऑक्टोपस और मोलास्का, मोलास्का संघ के अंतर्गत ऑक्टोस, ऑक्टोपस और घोंघा पाई जाती है। ऑक्टोपस और घोंघा जो है ये मोलास्का संघ के अंतर्गत पाई जाती है, यानी कि मोलास्का संघ में पाई जाती है। एपीफाइट यानी कि जिसे अधिपादप कहते हैं, एपीफाइट वे पौधा हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर रहते हैं, तो ये निर्भर रहते हैं यांत्रिकी अवलंबन के लिए। और जो पेड़ पौधे में भोजन पहुंचाते हैं तो इसमें जो ऊतक होते हैं फ्लोएम ऊतक होते हैं और जल पहुंचाने वाले होते हैं जाइलम ऊतक। आगे देखेंगे छियालीस नंबर हो जाएगा, मनुष्य के शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? पहला कहेगा तो सबसे बड़ी ग्रंथि हो जाएगी यकृत, इसमें कह रहा है दूसरा, तो दूसरा शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि हो जाता है अग्नाशय। अग्नाशय एक प्रकार का क्या है तो ये मिश्रित ग्रंथि है और ये अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों है। और वही सबसे बड़ा कहेगा अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सा हो जाएगा तो थायराइड हो जाएगा। और लार ग्रंथि क्या है तो लार ग्रंथि यानी लार में पाया जाने वाला कहेगा एंजाइम कौन सी हो जाएगी तो टायलिन हो जाएगा। हेपेटाइटिस बी होने वाला मुख्य कारण क्या है? हेपेटाइटिस बी होने का मुख्य जो कारण है ये हो जाएगा विषाणु, और ये प्रभावित करता है यकृत को। टाइफाइड होता है जीवाणु के कारण और टाइफाइड प्रभावित करता है आंत को। और कवक के कारण होता है दमा और गंजापन। प्रोटोजोआ के कारण होता है अतिसार और मलेरिया। मलेरिया प्रभावित करता है पलीहा या तिल्ली को। अड़तालीस नंबर हो जाएगा। साधारणतः औरोबंकी खरपतवार पाया जाता है। साधारणतः औरोबंकी खरपतवार कहाँ पाया जाता है तो ये पाया जाता है तंबाकू के खेत में। और जो तंबाकू में मोजेक रोग किसके कारण होता है तो ये होता है वायरस के कारण। धान के खैरा रोग किसके कारण होता है तो जस्ता के कमी से धान में खैरा रोग होता है। और गेहूं के रस्ट रोग ये कवक के कारण होता है, या ईख में जो लाल सड़न रोग होता है ये कवक के कारण ही होता है। पौधे में एंजाइम सक्रियता निम्न में से किस तत्व के कारण होता है तो ये होता है मैग्नीज के कारण। और मटर में मार्च रोग होता है तो ये मैग्नीज के कमी के कारण ही होता है। कैल्शियम के कारण कम, कैल्शियम के मानव शरीर में कैल्शियम के कमी के कारण हड्डी जो होता है कमजोर होता है। पेड़ पौधे जो नाइट्रोजन कैसे लेते हैं तो ये नाइट्रेट के रूप में, नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। आगे देखेंगे पचास नंबर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन। ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया में निम्न में से कहाँ संपन्न होता है? जो ग्लाई ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया है कहाँ पे संपन्न होता है तो ये संपन्न होता है कोशिका द्रव्य में। और केंद्रक के खोज कहेगा अठारह सौ इकतीस में किसने किया था तो रॉबर्ट ब्राउन किए थे। गोल्जी क्या है क्या है तो ये कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहते हैं। गोल्जी क्या है क्या है गोल्जी क्या हो जाएगा कोशिका के ट्रैफिक पुलिस यातायात प्रबंधक भी बोलते हैं। गोल्जी काय के खोज किए थे कैमिलो गोल्जी। और इसका मुख्य कार्य कहेगा तो इसका मुख्य कार्य है अस्त्रवण करना, अस्त्रवण करना। माइटोकॉन्ड्रिया के खोज किए थे अल्टमैन अठारह सौ छियासी में। और वसा के संश्लेषण जो होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया में ही होता है। कुछ वन लाइनर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते हैं। इसमें से महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देख लेते हैं। एशिया में स्थित प्रमुख मरुस्थल, एशिया में जो थार मरुस्थल है ये भारत और पाकिस्तान में स्थित है। और वही तकला मकान कहेगा तो ये चीन में स्थित है। गोबी मरुस्थल स्थित है चीन और मंगोलिया में।
आगे देखेंगे अफ्रीका के, अफ्रीका में स्थित प्रमुख मरुस्थल देख लेते हैं। इसमें से जो बायुदा है ये सूडान में स्थित है और कालाहारी कहेगा तो ये दक्षिण अफ्रीका के बोत्सवाना में स्थित है। सहारा हो जाएगा, ये सबसे बड़ा मरुस्थल है, दुनिया के सबसे बड़ा मरुस्थल कहेगा तो सहारा हो जाएगा और ये स्थित है उत्तरी अफ्रीका में। बायुदा स्थित है सूडान में। ऑलजाफ कहेगा तो माली में स्थित है। जुराब हो जाएगा चाड में। इसमें कालाहारी महत्वपूर्ण है, सहारा महत्वपूर्ण है, बस यही दोनों आता है अधिकांश मात्रा में। कालाहारी स्थित है दक्षिण अफ्रीका के बोत्सवाना में और विश्व के सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा हो जाएगा जो कि उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। आगे देख लेंगे उत्तरी अमेरिका में स्थित प्रमुख मरुस्थल रेड डेजर्ट और मोजावे और कोलोराडो का संबंध हो जाएगा ये अमेरिका से, और चिहुआन हो जाएगा अमेरिका और मैक्सिको से। सोनडेन भी महत्वपूर्ण है, ये भी आता है। सोनोरोन, सोनोरोन जो है ये अमेरिका और मैक्सिको में स्थित है। सोनोरन, सोनोरन मरुस्थल हो जाएगा अमेरिका और मैक्सिको में। आगे देखेंगे दक्षिणी अमेरिका में स्थित प्रमुख मरुस्थल हो जाएगा अटाकामा स्थित है। अटाकामा ये चिली में स्थित है और पेटागोनिया कहेगा तो ये अर्जेंटीना में स्थित है। अटाकामा और पेटागोनिया ये दक्षिण अमेरिका के चिली देश और अर्जेंटीना में स्थित है। अटाकामा कहेगा तो चिली में और पेटागोनिया कहेगा तो अर्जेंटीना में, ये दोनों भी महत्वपूर्ण है। आगे देखेंगे ऑस्ट्रेलिया में स्थित प्रमुख मरुस्थल हो जाएगा गिब्सन स्थित है ये पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में, ग्रेट सैंडी स्थित है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में और ग्रेट विक्टोरिया कहेगा तो दक्षिण पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में स्थित है और इसमें गिब्सन और ग्रेट विक्टोरिया महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं विश्व के प्रमुख पर्वत हो जाएगा तो जो आल्प्स पर्वत है ये मध्य यूरोप में स्थित है। गोलन की पहाड़ी ये मध्य एशिया में स्थित है। एपी लाइन पर्वत स्थित है इटली में और एटलस पर्वत स्थित है अफ्रीका में। ये सभी महत्वपूर्ण है तो याद कर लीजिएगा। और ये वीडियो के लास्ट क्वेश्चन था, इसका पीडीएफ मिल जाएगा आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम का, वहाँ से या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो अगर वीडियो ठीक लग रहा है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कुछ सुझाव या सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.